आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल पर स्वागत है। आज हम देखेंगे राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन यानी rpsc द्वारा 2016 के अंदर कॉलेज लेक्चर की जो भर्ती की थी उस भर्ती का दूसरा पेपर देखेंगे, history का सेकंड पेपर देखेंगे। इससे पहले फर्स्ट पेपर के हम तीनों पार्ट अपलोड कर चुके हैं, नहीं देखे तो ओल्ड जो एग्जाम के पेपर से संबंधित जो प्लेलिस्ट है उसमें जा कर के ज़रूर देख लें। तो अब प्रारंभ करेंगे इसका पहला क्वेश्चन, ज़्यादा समय को नष्ट नहीं करेंगे। और इस दरमियान आप कमेंट बॉक्स में अपना आंसर देकर के अपनी सहभागिता भी जारी रखें। इसमें पहला है कार्तजेंस क्या थे? तो कार्तजेंस का पुर्तगालियों द्वारा हिंद महासागर में जहाज़ों को जारी किए गए आज्ञा पत्र। दूसरा, रोमन गणतंत्र द्वारा नष्ट किया गया एक प्राचीन नगर। तीसरा, पुर्तगालियों द्वारा भारतीय जहाज़ों पर लगाया गया व्यापारिक कर एक कर। चौथा है भारत के साथ व्यापार के लिए डचों द्वारा प्रयुक्त बड़े जहाज। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन संख्या एक, यानी कार्तजेस क्या थे? पुर्तगालियों द्वारा हिंद महासागर में जहाज़ों को जारी किए गए पत्र थे। पुर्तगालियों ने जो शांत जल की नीति थी उसके अंतर्गत समुद्री व्यापार पर अपने जो अधिकार है एकाधिकार को बनाए रखने के लिए ऐसे परमिट वो जारी करती थी। दूसरा क्वेश्चन है, बंगाल का जो सूबेदार जिसकी आज्ञा से फ्रांसीसियों ने 1673 में चंद्रनगर में क्या की थी, जो फ्रांसीसी फैक्ट्री है उसकी स्थापना की थी। कौन सी फ्रांसीसी व्यापारिक केंद्रों को उसमें क्या कहा जाता फैक्ट्री। तो इसका आंसर क्या होगा? शाइस्ता खां, सरफराज खां, मुर्शिद कुली खां, तो अली वर्दी खां। तो इसमें से कौन होगा? तो आपको सन देख लीजिए 1673 ईस्वी के अंदर। तो इस समय औरंगजेब का शासनकाल था और औरंगजेब के शासनकाल के अंदर यहाँ का सूबेदार कौन थे? शाइस्ता खां। तो किसने दी थी अनुमति? शाइस्ता खां की आज्ञा से ही की थी। तीसरा क्वेश्चन है, भारत में पुर्तगालियों की बस्तियों का पहला गवर्नर कौन था? इसमें कौन था? वास्को डी गामा था, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था, अल्बुर्क था, या ये नुनो द कुन्हा था। तो इसमें से कौन था पहला भारत में पुर्तगाली बस्तियों का? ठीक है, तो वास्को डी गामा क्या आया था, इसकी खोज करने आया था, वो नहीं था, तो पहला नहीं था। और उसके बाद में डी नुना ये भी बाद में, अल्बुकर्क भी ये बाद में हुए। तो पहला था फ्रांसिस्को डी अल्मेडा, यानी भारत में पुर्तगाली बस्तियों का जो पहला गवर्नर जनरल है वो फ्रांसिस्को डी अल्मेडा था।
क्वेश्चन संख्या जो चौथा है वो है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं और एक को कथन आर को क्या क्या गया, कारण कहा गया, जिसमें पहला है कथन है मीर कासिम ने अपनी राजधानी को मुर्शिदाबाद बंगाल से कहाँ ले गया था? मुंगेर बिहार के अंदर स्थापित कर दिया। मुर्शिदाबाद बंगाल से मुंगेर बिहार में स्थापित कर दिया। तो इसका कारण क्या था? वो अवध के नवाब के साथ निकट संबंध चाहता था। इस पर अब विचार करें कि इसमें से सही कथन क्या है, तो हम देखेंगे कि मीर कासिम ने अपनी राजधानी को मुर्शिदाबाद से मुंगेर ले गया, क्योंकि अंग्रेजों के हस्तक्षेप से बचने के लिए तो उसने ऐसा किया था कि अपनी राजधानी को मुर्शिदाबाद बंगाल से मुंगेर ले गया। तो पहला जो कथन है वो तो सही है, लेकिन वो अवध के नवाब के साथ निकट संबंध नहीं, वो अंग्रेजों के हस्तक्षेप से बचना चाहता था। दूसरा कथन गलत, यानी ऑप्शन संख्या तीन सही है, ए सत्य और आर असत्य, यानी आर क्या है, गलत है। अगला जो क्वेश्चन है, आंग्ल मैसूर युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था? तत्कालीन कारण हैदर अली का कर्नाटक पर आक्रमण था, माहे पर ब्रिटिश कब्जा था, उत्तरी सरकार पर ब्रिटेन का नियंत्रण या त्रावणकोर पर हैदर अली का आक्रमण। तो हालांकि इसमें स्पेशल इसमें नहीं कहा कि कौन से युद्ध की बात हो रही है, लेकिन आप इसका इंग्लिश वर्जन देखोगे यहाँ तो लिखा हुआ सेकंड एंग्लो वार, यानी सेकंड एंग्लो मैसूर वार के बारे में, दूसरे एंग्लो मैसूर युद्ध की ये बात हो रही है। तो कभी-कभी देखो हिंदी में ये ऑनलाइन एग्जाम थी, इसका आंसर जो हिंदी में कन्वर्ट हुआ था तो वो कन्वर्ट सही तरीके से नहीं हुआ था, इसी कारण आपको देखना। तो दूसरा जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था उसका तत्कालीन कारण क्या था? तो इसका तत्कालीन कारण था माहे पर ब्रिटिश कब्जा, यानी माहे पर क्या कर लिया था, इंग्लैंड ने कब्जा कर लिया था और इसको लेकर ही दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध प्रारंभ हुआ था। अगला हम देखेंगे निम्नलिखित अवध के नवाबों को काल क्रमानुसार आरोही क्रम में क्या करना आपको व्यवस्थित करना है। तो कौन कौन से इसको आपको काल क्रम के अनुसार आरोही क्रम में इसको व्यवस्थित कीजिए। आरोही क्रम का मतलब है कि पहले कौन था उसके बाद कौन था, तो इस तरीके से इनका काल क्रम के अनुसार ही समझ लो हम इसका क्या करेंगे, व्यवस्थित करेंगे। आरोही का मतलब ही होता है बढ़ते क्रम के, तो हमें इसको बढ़ते क्रम में करना है। इसमें शासक कौन, आसफुद्दौला है, सादत अली खां है, मिर्जा वजीर अली और गाइदुद्दीन। कभी भी जब ऐसा पूछा जाता है तो हमेशा प्रसिद्ध शासकों के बारे में नहीं होता, यानी उसके जिनके बारे में कम पढ़ा जाता है या कम महत्वपूर्ण शासक होते हैं उनके बारे में ही rpsc हमेशा क्वेश्चन देती है। तो सबसे पहले कौन थे इसमें, प्राचीन आसफुद्दौला थे। आसफुद्दौला के बाद दूसरे नंबर पर थे मिर्जा वजीर अली, मिर्जा वजीर अली के बाद तीसरे नंबर पर थे सादत अली खान, और जो गाजीउद्दीन है ये सबसे अंत में थे। तो ऑप्शन संख्या कौन सा राइट होगा, दो, एक तीन दो चार।
नेक्स्ट है सुमेलित करना है ना। ये सारे के सारे क्या है, सिख सरदार हैं जिन्होंने क्या किया था, जो आंग्ल सिख संघर्ष के दौरान क्या किया था, ये इनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। और दूसरी तरफ इनके पद क्या थे उनके बारे में इनसे हमें मिलान करना, तो सही कौन होगा उसकी जानकारी आपको देनी है। एक तरफ लाल सिंह, तेज सिंह, ध्यान सिंह और मूलराज, ये सिख अधिकारी हैं। तो दूसरी तरफ ये कौन कौन से थे, इनका क्या पदनाम था, उनको मिलाना है। तो लाल सिंह क्या था, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के दौरान पंजाब का प्रधानमंत्री था, बिल्कुल सही है। तो पहला तो आंसर सही है कि प्रथम आंग्ल सिख जो युद्ध है उसके दौरान पंजाब का प्रधानमंत्री यानी वजीर कौन था, लाल सिंह था। दूसरा तेज सिंह क्या था, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के दौरान सिख सेना का कमांडर था, बिल्कुल सही है। प्रथम आंग्ल सिख जो युद्ध है उसके दौरान पंजाब का जो प्रधानमंत्री यानी वजीर तो था लाल सिंह, और जो सिख सेना थी उसका मुख्य कमांडर था तेज सिंह। अगला देखेंगे ध्यान सिंह। तो क्या ध्यान सिंह क्या था, क्या ध्यान सिंह प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के दौरान मुल्तान का गवर्नर था? नहीं, गलत। मुल्तान का गवर्नर तो कौन था, मूलराज था। तो ध्यान सिंह कौन था, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध से पूर्व पंजाब का प्रधान, इससे पहले था। इस दौरान तो कौन था, लाल सिंह था। तो प्रथम आंग्ल सिख युद्ध से पूर्व में पंजाब का क्या था, प्रधानमंत्री यानी वजीर था। तो इसका ऑप्शन संख्या तीन सही होगा, एक दो चार और तीन। अगला क्वेश्चन है सालबाई की संधि जो सत्रह सौ बयासी के प्रावधानों को निम्न में से कौन सा सत्य है। चार ऑप्शन दिए गए, इसमें से तीन गलत है और एक ही सही है। तो वो क्या है, सालसेट और एलिफेंटा अंग्रेजों के पास रहे, राघोबा को अंग्रेजी सेना की पच्चीस सौ सदस्य टुकड़ी दी गई, बड़ो सिंधिया को दिया जाना था, पेशवा अपनी सेवा से समस्त विदेशियों को क्या कर देगा, निष्कासित कर देगा। तो इसमें से सत्य क्या है, तो सत्य यही है कि सालसेट जो सलसेट और एलिफेंट है वो अंग्रेजों के पास ही रहे, बाकी ये तीनों के तीनों ये कथन क्या है, गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या है नौ, प्लासी के युद्ध के बाद सिराजुद्दौला की हत्या किसने की थी? रॉबर्ट क्लाइव ने, मीराई ने, मीर जाफर ने या फिर शौकत जंग ने? किसने की थी? तो इसकी हत्या की थी मीरा ने। ये मीर जाफर का ही पुत्र था, इसने इसकी क्या कर दी, हत्या। क्वेश्चन संख्या जो दसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म क्या है, सही सुमेलित है, यानी इसमें सही सुमेलित कौन सा है। एक तरफ आंदोलन के नाम है, दूसरी तरफ उनको चलान बने। तो झंझावा आंदोलन ई वी रामास्वामी नायकर, जस्टिस आंदोलन श्री नारायण गुरु, आत्मसम्मान आंदोलन सी एस मुदालियर, जबकि नायर आंदोलन सी वी रमन पिल्लई। तो इसको rpsc ने डिलीट कर दिया है।
नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन संख्या ग्यारह। चार्टर एक्ट जिसने ईसाई मिशनरियों को भारत में धार्मिक प्रचार करने की क्या कर दी थी, अनुमति दी थी, उसका नाम कौन सा था? सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट था, या अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट था, या अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट था, या अठारह सौ तिरपन का। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन संख्या दो, अठारह सौ जो तेरह का चार्टर एक्ट है। इस एक्ट के द्वारा जो ब्रिटिश सरकार है उसने ईसाई जो मिशनरियाँ हैं उसको भारत के अंदर अपने धर्म के प्रचार की क्या कर दी थी, अनुमति दे दी थी। नेक्स्ट हम देखेंगे निम्नलिखित जो विद्रोह है उनको सही काल क्रम के अनुसार आपको क्या करना है, इसको करना है। जिसमें जबलपुर में बुंदेलों का विद्रोह, मैसूर के अंदर किसानों का विद्रोह, वेलू थम्पी का विद्रोह और तमिलनाडु के पोलीगरों का विद्रोह। तो ऐसा ही क्वेश्चन भी हमेशा आता है, इसके बारे में भी आपको क्या करना चाहिए। लेकिन rpsc ने क्या कर दिया, इस क्वेश्चन को भी डिलीट कर दिया है। अगला हम देखेंगे क्वेश्चन संख्या जो तेरह, निम्नलिखित में से कौन सा जो अधिनियम है वो गैंगिंग एक्ट के नाम से जाना जाता था, है ना। गैंगिंग एक्ट ये ध्यान रखना। तो रोलेट एक्ट उन्नीस सौ तेरह, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर, द इंडियन प्रेस यानी संकटकालीन शक्तियाँ एक्ट उन्नीस सौ इकतीस, कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट अठारह सौ निन्यानवे। तो इसका सही आंसर होगा वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर, जो समाचार पत्रों पर रोक लगाने के, तो इसी को क्या कहा जाता था, गैंगिंग एक्ट के नाम से जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है सुमेलित करना। फिर से सुमेलित करने का है। एक तरफ अधिकारी भू राजस्व प्रणाली के, दूसरी तरफ है, एक तरफ तो अधिकारी, दूसरी तरफ है भू राजस्व प्रणाली। उसको जैसे अधिकारी में Thomas Law, Alexander Read, H E Goldsmith और होल्ट मैकेंजी। दूसरी तरफ क्या है, भू राजस्व प्रणाली, स्थायी बंदोबस्त है, रेतवाड़ी है, महालबाड़ी है और बॉम्बे योजना। तो इन सबको क्या करना आपको सुमेलित करना है। तो थॉमस लो क्या लेकर आए थे, थॉमस लो, तो थॉमस लो लेकर आए थे स्थायी बंदोबस्त। तो ये सही है दोनों। पहला तो थॉमस लो लेकर आए थे स्थायी बंदोबस्त, दूसरे नेता अलेक्जेंडर रीड। तो अलेक्जेंडर रीड क्या लेकर आए थे, रीड से आपको ध्यान रखना रेतबाड़ी, है ना, रीड से ही ध्यान रखना रेतबाड़ी। यानी अलेक्जेंडर रीड कौन सी बंदोबस्त लेकर आए थे, उससे संबंधित थे रेतबाड़ी व्यवस्था से। थॉमस ला थे स्थायी से, है ना, ये ध्यान रखना। फिर एच ई गोल्ड स्मिथ, तो एच ई गोल्ड स्मिथ क्या लेकर आए थे, ये बॉम्बे प्लान लेकर आए थे, बॉम्बे योजना से संबंधित थे। जबकि महालवाड़ी बंदोबस्त होल्ट मैकेंजी, महाल से मैकेंजी याद रखना, महाल से मैकेंजी यानी महालवाड़ी बंदोबस्त होल्ट मैकेंजी लेकर आए थे। तो इसका सही कौन सा होगा, ऑप्शन संख्या दो, एक दो चार तीन।
अगला एक क्वेश्चन संख्या जो पंद्रह है, नीचे दिए गए वक्तव्य को पढ़िए। पहला वक्तव्य, कंपनी द्वारा निर्यात के लिए सामान खरीदने हेतु प्रयुक्त बंगाल का राजस्व अधिशेष क्या कहलाता था? निवेश कहलाता था। जबकि इसका कारण क्या है? यूरोप से महंगी धातुओं का अंतःप्रवाह सत्रह सौ पैंसठ के बाद बिल्कुल समाप्त हो गया। उपयुक्त वक्तव्यों के संदर्भ में सही उत्तर का चयन करना, इसमें सही कौन सा, यानी ए और आर दोनों सही है कि केवल ए सही, केवल आर सही या दोनों ही गलत है। तो हम देखते हैं कि पहला, कंपनी द्वारा निर्यात के लिए सामान खरीदने हेतु प्रयुक्त बंगाल का राजस्व अधिशेष क्या कहलाता था? निवेश। बिल्कुल सही आंसर है। वो क्या करे, कंपनी द्वारा निर्यात के लिए जो सामान खरीदने के लिए प्रयुक्त बंगाल का जो राजस्व निवेश अधिशेष वो उनके लिए क्या कहलाता, कंपनी के लिए निवेश कहलाता था। कथन यूरोप से महंगी धातुओं का प्रवाह सत्रह सौ पैंसठ बिल्कुल समाप्त, ये भी सही, ये इसी से संबंधित है क्योंकि जब वो जो राजस्व अधिशेष था उसी को ही अंग्रेज फिर वस्तुओं की खरीदारी के लिए प्रयुक्त करने लगे, तो इस कारण यूरोप से फिर महंगी धातुओं को भारत मंगवाना क्या हो गया था, सत्रह सौ पैंसठ के आसपास बिल्कुल समाप्त हो गया था। इन्हें ऑप्शन संख्या एक राइट है। नेक्स्ट है ऑप्शन क्वेश्चन संख्या सोलह है, भारतीय परिषद अधिनियम जो उन्नीस सौ इकसठ है उसके बारे में निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना, विचार करना है, यानी इन कथनों में कौन से सही है उनका हमें क्या लगाना है, पता लगाना है। पहला, गवर्नर जनरल की परिषद के अतिरिक्त सदस्यों की संख्या क्या की गई, बारह प्रस्तावित की गई, किसकी, अठारह सौ इकसठ के अधिनियम की। तो बिल्कुल सही है, इस अधिनियम द्वारा जो गवर्नर जनरल की परिषद के जो अतिरिक्त सदस्य उनकी अधिकतम संख्या एक सौ सॉरी बारह की गई। दूसरा, अतिरिक्त सदस्यों का कार्यकाल एक वर्ष के लिए प्रस्तावित, तो ये गलत है, एक वर्ष के लिए नहीं था। दूसरा, अतिरिक्त सदस्यों की परिषद बैठक में तभी भाग लेने की क्या अनुमति थी जब एक विधेयक पारित किया जाना था, ये बिल्कुल सही है। यानी अतिरिक्त सदस्यों को हर तरीके की बैठक में भाग लेने का अधिकार नहीं था, वो बैठक में तभी भाग ले ले सकते थे जब एक विधेयक को क्या किया जाता था, पारित किया जाता था। चौथा देखेंगे, लॉर्ड कैनिंग ने बनारस के राजा और पटियाला के महाराजा को परिषद का क्या किया था, सदस्य मनोनीत किया था, ये भी बिल्कुल सही है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन संख्या चार, एक, तीन और चार। नेक्स्ट जो क्वेश्चन संख्या सत्रह है, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे की विशेषताएं। अब अठारह सौ बानवे का जो भारतीय परिषद अधिनियम है उसकी क्या विशेषता थी उसके बारे में देखना, मुख्य विशेषता। तो अठारह सौ बानवे का भारतीय परिषद अधिनियम के मुख्य अतिरिक्त सदस्यों की संख्या साठ तक में वृद्धि की गई। अतिरिक्त सदस्यों को सार्वजनिक हित के मुद्दे पर प्रश्न पूछना, ये महत्वपूर्ण चीज, इसकी मुख्य विशेषता ये बाकी सही है। पृथक निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत, अतिरिक्त सदस्यों के चयन हेतु प्रत्यक्ष चुनाव की क्या की गई शुरुआत, लेकिन इसकी मुख्य विशेषता है भारतीय जो परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे की, वो है ये है कि अतिरिक्त सदस्यों को सार्वजनिक हित के मुद्दों पर प्रश्न पूछने का क्या दिया गया अधिकार दिया गया था। नेक्स्ट देखेंगे गवर्नर जनरल जिसके कार्यकाल में भारत में पहली बार, तो हमेशा पहली और जो अंत होती है ना उसको ध्यान रखना, पहली बार आयकर की शुरुआत हुई थी। तो आयकर की शुरुआत भी क्रांति के समय हुई थी। तो इसमें कौन थे भारत के vice governor general Lord Canning. Lord Canning, governor general Lord Canning के समय भारत में पहली बार आयकर की क्या हुई है, शुरुआत हुई थी। उन्नीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन वैज्ञानिक सिविल वैधानिक, वैज्ञानिक नहीं वैधानिक यानी स्टेट्यूटरी जो सिविल सर्विस के बारे में क्या सेवा के बारे में सही नहीं है। केवल भारतीयों को इसके लिए मनोनीत किया जाता था, तो ये तो गलत है। हालांकि हमें देखना है कि वैधानिक सिविल सेवा के लिए, तो ये सही है, है ना। केवल भारतीयों को इस सेवा के लिए मनोनीत किया जाता है वैधानिक। इस सेवा में चयन की कसौटी उच्च सामाजिक प्रतिष्ठा थी, तो ये भी बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर वैधानिक सिविल सेवा में जाना हो तो आपको उच्च क्या होगा, उच्च जो सामाजिक प्रतिष्ठा होनी चाहिए। तीसरा, चयनित व्यक्ति को उसके प्रांत में ही लगाए, ये भी सही है। तो वैधानिक सिविल सेवा को 1913 में क्या कर दिया, समाप्त, यही गलत है। तो ऑप्शन संख्या इसका क्या होगा, 4 सही होगा। नेक्स्ट बीसवा, गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद में पहली बार भारतीयों की नियुक्ति किस अधिनियम के तहत की गई थी? पहली बार किसी भारतीय की नियुक्ति अठारह सौ बानवे, उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ उन्नीस या उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम, कौन सा अधिनियम था? जल्दी इसका कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। तो ये था 1909 का अधिनियम। 1909 के अधिनियम के द्वारा पहली बार भारतीय सदस्यों की नियुक्ति की गई थी। किसके लिए? गवर्नर की कार्यकारिणी एसपी चिन्ना थे इसके पहले नियुक्त होने वाले व्यक्ति। अगला, नीचे दो वक्तव्य दिए गए, ए कथन और आर क्या है, कारण है। कथन क्या है, 20 अगस्त 1917 को मॉन्टेस्क्यू ने घोषणा की कि भारत में उत्तरदायी सरकार का क्रमिक विकास करना ब्रिटिश सरकार का क्या है, उद्देश्य। तो ये कथन क्या है, बिल्कुल सत्य है। दूसरा इसका कारण क्या है, मॉन्टेस्क्यू घोषणा होम रूल आंदोलन और प्रथम विश्व युद्ध का संचयी परिणाम, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसमें से सही कौन सा है, क्या पहला सही है दूसरा? ए आर दोनों सत्य और ए आर की क्या करता सही व्याख्या। देखो ए आर दोनों सत्य। अब पहला ये मॉन्टेस्क्यू से संबंधित घोषणा से, और मॉन्टेस्क्यू की एक घोषणा किस परिप्रेक्ष्य में उसे करनी पड़ी, वो करनी पड़ी थी होम रूल आंदोलन और प्रथम विश्व युद्ध के संचयी परिणाम। तो इस कारण ए आर दोनों सही और ए आर की क्या करता है, सही व्याख्या करता है। अगला क्वेश्चन संख्या 22, प्रथम बार किस वर्ष आईसीएस परीक्षा का आयोजन भारत और ब्रिटेन में एक साथ हुआ था? इससे पहले अलग-अलग होता था, तो इस बार क्या हुआ था, ब्रिटेन और भारत के अंदर आईसीएस परीक्षा का एक साथ आयोजन 1921 है, 1922, 23 या 24। तो इसका सही आंसर है एक साथ में। एक साथ तब क्या होता है, हम दो हमारे दो, तो वही है 1922, दो दो से।
नेक्स्ट है क्वेश्चन संख्या तेईस, रिफॉर्म इंक्वायरी कमेटी को किस वर्ष में नियुक्त किया गया था? उसका सन बताना, तो इसका सही आंसर है 1924 में। नेक्स्ट है सिंध का बम्बई प्रांत से पृथक्करण किया गया, यानी सिंध को बम्बई से कब किया गया अलग, तो अलग कब किया गया? तो भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे नहीं, भारतीय परिषद उन्नीस सौ नहीं, उन्नीस सौ उन्नीस भी नहीं, तो सही क्या होगा? भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ जो पैंतीस है, इस पैंतीस के दौरान बम्बई को सिंध को क्या कर दिया, बम्बई से अलग करके अलग प्रांत का दर्जा दिया गया था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन संख्या पच्चीस हम देखेंगे, नीचे दिए वक्तव्य दिए गए हैं, ए कथन और आर कारण है, ठीक है। पहला देखेंगे ए कथन, रेल निर्माण की गारंटी प्रणाली के तहत कंपनियों को उनके पूंजी निवेश पर छः प्रतिशत लाभांश की क्या दी गई थी, गारंटी दी गई थी। कितने प्रतिशत इन्होंने कहा? छः प्रतिशत की, है ना। दूसरा है, इस गारंटी प्रणाली ने भारत से धन के बहिर्गमन में भारी योगदान दिया। तो ये तो गलत है, ऐसा कोई था नहीं इसने कि उसके बाद में इसका इतना प्रभाव हो, संपूर्ण भारत इसके प्रभाव में आए। लेकिन यह था कि रेल निर्माण की जो गारंटी प्रणाली के तहत कंपनियों को क्या करते थे, कंपनियों को जो उनकी पूंजी है उसका निवेश करते दिलाते। तो इस कारण इसका सही कथन होगा, यानी आर तो सही है और ए क्या है, गलत है। यानी यहाँ ए गलत कैसे हुआ, यहाँ छः प्रतिशत नहीं था, कितना प्रतिशत उनको दिया था, पाँच प्रतिशत, पाँच प्रतिशत की गारंटी थी, ठीक है। अगला देखेंगे क्वेश्चन संख्या छब्बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। फिर से पूछा है कि सुमेलित नहीं है, इस चीज़ को आप ध्यान रखने, यानी बाकी सही है, एक ऐसा जो सही नहीं है। पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम उन्नीस सौ, डेक्कन कृषि राहत अधिनियम अठारह सौ नवासी, उत्तर पश्चिमी प्रांत भूमि हस्तांतरण अधिनियम जो उन्नीस सौ नौ, मध्य प्रांत भूमि हस्तांतरण अभिनियम जो अधिनियम है वो उन्नीस सौ सोलह। तो इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, तो ये दूसरा सुमेलित नहीं है, बाकी तीनों ही क्या सुमेलित है। पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम उन्नीस सौ में आया था, जबकि दक्कन कृषि राहत अधिनियम अठारह सौ उनासी में, उत्तर पश्चिमी प्रांत भूमि हस्तांतरण अधिनियम उन्नीस सौ नौ में और मध्य प्रांत भूमि हस्तांतरण अधिनियम जो क्या हुआ था उन्नीस सौ सोलह के अंदर। तो इसमें से यही गलत है, तीसरा ऑप्शन। आगे देखेंगे क्वेश्चन संख्या जो सत्ताईस है उसको देखेंगे।
क्वेश्चन संख्या सत्ताईस है, ब्रिटिश शासन के दौरान कृषि के व्यवसायीकरण के कारण और कारणों को चुनिए। भारत कच्चे माल के प्रदायक के रूप में कार्य करता है। दूसरा, परिवहन के बेहतर साधनों से कृषि के जो व्यापार को क्या बनाए सुगम। तीसरा, भू राजस्व के भुगतान का मौद्रीकरण। चौथा, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति। तो इसको सही चुनना कि ब्रिटिश शासन के दौरान कृषि के व्यवसायीकरण के कारण क्या थे। तो पहला देखेंगे, भारत में कच्चे माल के प्रदाय के रूप में सीमित कर दिया, तो ये तो बिल्कुल सही है। दूसरा, परिवहन के बेहतर साधनों से कृषि उत्पादन के व्यापार को क्या बना दिया, सुगम बना दिया, तो ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा, भू राज, राजस्व के लिए भुगतान का मुद्रीकरण, ये भी सही है। जबकि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति, ये भी सही है, यानी ऑप्शन संख्या चार सही होगा, एक दो तीन चार। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डलहौजी के काल में विलय की गई देसी रियासतों के प्रलय को कालक्रमानुसार व्यवस्थित करना है, तो व्यवस्थित कर दीजिए इसका। सतारा है महाराष्ट्र में, जैतपुर यूपी, भगत पंजाब और उदयपुर एमपी यानी मध्य प्रदेश। तो इसका सही आंसर दीजिए। तो सबसे पहले विलय सतारा का हुआ था पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर जैतपुर यानी यूपी का, तीसरे नंबर पर भगत पंत का और चौथे नंबर पर है उदयपुर या एसपी। जो कि इसका जो सही आंसर है वो सही आंसर यही है, ऑप्शन संख्या एक, एक दो तीन और चार। नेक्स्ट, डलहौजी के काल में विलय की जो नीति, यही तो था अभी डलहौजी काल में जो विलय की नीति थी उसमें से चार राज्य को सतारा है, जैतपुर है और पंजाब और उदयपुर, इनको क्या कर दिया गया, अपने साथ में इनको क्या कर दिया गया, शामिल कर दिया गया। अगला है 1856 के अंदर कंपनी सरकार ने निम्नलिखित में से कौन से अधिनियम पारित किए? तो इसमें कंपनी ने कौन कौन से उस समय जाते जाते ताबड़तोड़ अधिनियम पारित किए थे? तो उसमें क्या था, भारत में क्या था, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, हिंद जो धार्मिक निर्योग्यता अधिनियम, सामान्य सेवा भर्ती अधिनियम, सम्मति आयु अधिनियम। तो 1856 के बाद में कौन कौन से अधिनियम है, तो इसमें ये सभी हैं, सॉरी सभी नहीं, इसमें तीन है, चौथा नहीं, सम्मति आयु अधिनियम ये नहीं है, ये इकसठ के बाद हुआ था, ये नहीं है, बाकी तीनों के तीनों। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन संख्या दो, एक दो तीन, यानी हिंदू विधवा अधिनियम, धार्मिक निर्योग्यता अधिनियम और समानता अधिनियम, ये अभी आपके आएंगे।
नेक्स्ट है क्वेश्चन संख्या तीस। प्रथम सूची में आपको क्या करना, सैन्य अधिकारियों के नाम दिए गए और दूसरी सूची के अंदर अठारह सौ सत्तावन के युद्ध की शुरुआत के मायने और उसके द्वारा धारित पद का दर्शाया गया है, ठीक है। तो एक तरफ ये अधिकारी कर्नल मिसेल, कर्नल हियरेसी, जनरल हेविट और हुज वेलर, तो दूसरी तरफ इनके क्या है कार्य दिए गए। तो ये किस किस से संबंधित है उसको आपको क्या करना है, टिक करना है। इसका ऑप्शन देख लेते हैं, यहाँ पर है। तो देखो पहले का क्या, पहला कर्नल मिसिल, तो कर्नल मिसिल किससे संबंधित, तीसरे थे बहरामपुर में स्थित उन्नीसवीं नेटिंग जो इन्फेक्टर थे उनके कमांडिंग ऑफिसर थे, कौन, कर्नल मिसिल। जबकि जनरल हियरेसी किसके थे, कानपुर के, बैरकपुर के, मेरठ के, किसके थे? तो इसमें हो जाएगा दूसरा जनरल हिरेसी, ये फिर बेकर जो है ना बैरकपुर है उससे संबंधित हो जाएंगे, बैरकपुर में स्थित चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री के कमांडर। जबकि तीसरा जो जनरल हेविट था, जनरल हेविट को कहाँ करना है, मेरठ आना है, है ना। मेरठ का चाहे प्रधानमंत्री बनाओ कुछ भी बनाओ, इसको यहीं रहना है मेरठ के अंदर। तो अब देखो अगला है जनरल हेविट हो गया, ये मेरठ हो गया, तो सब ये जनरल हेविट क्या है, बहरामपुर में स्थित जो उन्नीसवीं नेटिव इन्फेंट्री का क्या है, ऑफिसर कमांडर। तो इसमें से सही जो आंसर है वो आंसर होगा ऑप्शन संख्या चार, एक तीन बी, बी दो सी चार और डी एक आएगा, ठीक है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा विद्रोह और उसका नेता सही सुमेलित नहीं है? बाकी सारे सुमेलित है लेकिन एक ऐसा जो इसमें से सही सुमेलित नहीं। तो मुंडा, मुंडा का विद्रोह का नेता बिरसा मुंडा ने बिल्कुल सही है। संताल विद्रोह का नेतृत्व सिद्धू और कानून बिल्कुल सही। अहोम विद्रोह का नेतृत्व गोमरधर कुंवर ने किया, ये भी सही है। तो नायक विद्रोह का जो वो ताना भगत ने नहीं किया था, तो यही सही होगा। ये कौन सा गलत कथन है। अगला प्रश्न है, मदारी पासी संबंधित है। मदारी पासी क्या है? तो मदारी पासी क्या निम्न जाति का आंदोलन है, या यूपी के किसानों का आंदोलन है, या कपड़ा मिल के श्रमिकों का आंदोलन है, या छोटा नागपुर का जनजातीय आंदोलन। तो ये क्या था, मदारी पासी। तो इसका सही जो आंसर है ऑप्शन संख्या दो, यूपी के किसान आंदोलन से संबंधित था ये। ऑप्शन संख्या देखिए तेरह।
राजा राममोहन राय के बारे में निम्नलिखित कथनों को विचार कीजिए और उसमें से गलत कथन कौन है उनको क्या करना, चुनाव करना। तो उन्होंने 1804 में तुहफत उल मुइनिन प्रकाशित की। दूसरा इसमें वेदांत कॉलेज की स्थापना की। प्रीफेस्ट ऑफ जीसस जिन्होंने क्या किया था, यीशु के देवीय होने का क्या किया, सिद्धांत खारिज किया। जबकि चौथा है उनका अखबार संवाद कौमुदी बांग्ला भाषा का क्या बना, पहला समाचार पत्र बना। तो इसमें से कौन सा सही है और कौन सा गलत है इसके बारे में बताना है। पहला, उन्होंने 1802 में तुहफत उल मुहिद्दीन प्रकाशित की। दूसरा है उन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की। तीसरा प्रेफेक्ट ऑफ जीसस में उन्होंने इस जो यीशु के देवीय गणों का क्या किया, ये सिद्धांत को खारिज किया, यानी इन्होंने नहीं माना। यानी ये तीनों ही ऑप्शन सही है, चौथा ये गलत है, मिस नीचे वाला। उनका अखबार संवाद कौमुदी जो बांग्ला भाषा का समाचार पत्र था। अगला जो देखेंगे हम वो सामाजिक चेतना के प्रचार हेतु अखबार में धारावाहिक के रूप में शतपत्र यानी सौ जो पत्र है उसका प्रकाशन किसने किया था? तो इसका प्रकाशन किसने किया? दादोबा पांडुरंग, विष्णु भिकाजी गोखले, देव बालकृष्ण चापेकर या गोपाल हरि देशमुख। तो सही आंसर होगा गोपाल हरि देशमुख। गोपाल हरि देशमुख ने ही धारावाहिक के रूप में शतपत्र यानी सौ पत्रों का प्रकाशन किया था। अगला क्वेश्चन संख्या थर्टी फाइव है, बनारस में सेंट्रल हिंदू कॉलेज है या हिंदू स्कूल है उसके संस्थापक कौन है सेंट्रल में? तो इसका आपको सही आंसर क्या होगा उसके बारे में आपको देखना है। इसमें मदन मोहन मालवीय होगा, के एम मुंशी होगा, या एनी बेसेंट या सरोजनी नायडू। तो इसमें से सही आंसर क्या होगा जल्दी से इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दे। मदन मोहन मालवीय होगा, के एम मुंशी, एनी बेसेंट या सरोजनी नायडू, इसमें से क्या सही होगा? तो इसमें से जो इनका सही आंसर है वो है सरोजनी, सॉरी अपने एनी बेसेंट, ऑप्शन संख्या तीन। एनी बेसेंट को ये बनारस में सेंट्रल हिंदू स्कूल का संस्थापक मानते हैं। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन संख्या छत्तीस, निम्नलिखित में से देवबंद आंदोलन के बारे में कौन से कथन सत्य है? ये देवबंद में अठारह सौ छियासठ में शुरू हुआ था।
तो बिल्कुल सही है ये पहला कथन। दूसरा कथन है इसके संस्थापक बदरुद्दीन तैयबजी, तो ये गलत है, बदरुद्दीन तैयबजी इसके कोई पिताजी नहीं थे। तीसरा, मुसलमानों की आध्यात्मिक और नैतिक स्थिति में सुधार लाना इसका मूल उद्देश्य था, जबकि बाकी का ऐसा नहीं था। चौथा, देवबंद आंदोलन ने साझा राष्ट्रवाद पर जोर दिया और ये इसी का क्या है, उत्तर है। तो इसमें से सही होगा ऑप्शन संख्या दो, एक, तीन और चार ही सही है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा संस्था या समाज सुमेलित नहीं है? Poona Sevadal Shrimati Ramabai Pandey, social service league H N Kunzru, Seva Samiti boy scout union Shri Ram Vajpayee, Paramahamsa Sabha Dadoba Pandurang. तो इसने पूछा इसमें से कौन सा सम्मिलित नहीं है, तो इसमें ऑप्शन संख्या दो सोशल सर्विस जो सर्विस लीग है जिसके लेखक एच एन कुंजरू थे, इन्होंने क्या कर दिया, डिलीट कर दिया। नेक्स्ट देखो, फिलिप स्प्रेंट नामक अंग्रेज की हत्या किसने की? फिलिप स्प्रेंट लाहौर में की या मेरठ, कानपुर या चटगांव? तो इसमें से मैं कौन सा षड्यंत्र रचा गया था जहां पर फिलिप स्ट्रेट की क्या हुई थी, हत्या हुई थी? तो इसकी हत्या हुई थी ऑप्शन संख्या है यानी जो मेरठ षड्यंत्र केस है उसके अंदर इसका क्या कर दिया था, इसको सजा दी गई थी। नेक्स्ट है, राजमुंद्री सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना किसने की? डी के कर्वे थे, ई वी रामास्वामी नायकर थे, वीरेश लिंगम पंतुलु थे, सी राजगोपालाचारी थे। तो इसमें से कौन से थे? तो इसका जो सही आंसर है वो आंसर क्या होगा? राजमुंद्री रिफॉर्म।
तो जो इस प्रश्न है, इस प्रश्न का जो जो सही आंसर है वो आंसर है ऑप्शन संख्या जो थर्ड है वीरेशलिंगम पंतुलु, यानी राजमुंद्री जो सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन है उसकी स्थापना इसने वीरेशलिंगम पंतुलु ने की थी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन संख्या चालीस, ये किसने नारा दिया था एक धर्म एक जाति और एक भगवान मानवता के लिए? तो ऐसा नारा देने वाले कौन थे? श्री नारायण गुरु जी थे, स्वामी विवेकानंद, रामास्वामी नायकर के गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर। तो ऐसे नहीं है, इन तीनों ने नहीं कही। और इसकी बात किसने कही थी? श्री नारायण गुरु ने। श्री नारायण गुरु ने ये नारा दिया था एक धर्म एक जाति और एक भगवान है मानवता के लिए। क्वेश्चन संख्या इकतालीस है, हरिजन सेवा संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? है ना, ध्यान रखना हरिजन सेवा संघ के लिए। तो इसके पहले अध्यक्ष थे G D Birla. G D Birla को पहली बार हरिजन जो सेवक संघ है उसका संघ का क्या बनाया गया, अध्यक्ष बनाया गया। नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन संख्या बयालीस, मैकमोहन रेखा किस संधि का परिणाम है? जो भारत और चीन के बीच में मैकमोहन रेखा, इस ये किस संधि का, काबुल ट्रीटी अठारह सौ तिरानवे, ल्हासा ट्रीटी उन्नीस सौ चार या नानजिंग ट्रीटी अठारह सौ बयालीस या शिमला कन्वेंशन उन्नीस सौ चौदह। तो इसका सही आंसर है मैकमोहन रेखा संधि जो है वो शिमला कन्वेंशन जो उन्नीस सौ चौदह में हुआ था तो उसका परिणाम है। नेक्स्ट देखेंगे बंगाल के विभाजन के जवाब में राष्ट्रवादियों द्वारा प्रदर्शित विरोध के नवीन साधन थे विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, स्वदेशी की तरफदारी, स्वदेशी मेलों का आयोजन, सरके का प्रयोग, राष्ट्रवादी प्रचार हेतु अपनाई गई समितियों से क्या करेंगे अध्ययन के। तो इसमें से आपको बताना है कौन कौन से सही है और कौन से गलत है। तो इसको भी क्या कर दिया rpsc ने, इसको क्या कर लिया, डिलीट कर दिया है। ये क्वेश्चन क्या कर दिया rpsc की तरफ से डिलीट हो गया। अगला देखेंगे क्वेश्चन, उन उत्तराधिकारियों को चुनिए जो 1930 के बाद में भी क्या रहे, सक्रिय रहे, जिसमें सूर्य सेन, कल्पना दत्त, राम प्रसाद बिस्मिल, भगवती चरण बोरा। तो इसमें से कौन थे, उनको आपको क्या करना, सही तरीके से इसका चुनाव करना है। तो इसमें ऑप्शन संख्या एक यानी एक और दो ही सही है, यानी सूर्य सेन और कल्पना दत्त ही ऐसे लोग थे जो क्या इनके साथ में घूमे फिरे, तो इनसे इनका क्या हुआ, लगाव हुआ था। तो नेक्स्ट हम देखेंगे कलकत्ता जो विश्वविद्यालय ने निम्नलिखित में से कौन सी सिफारिश की थी, है ना। तो क्या सिफारिश की थी? ढाका में आवासीय विद्यालय की क्या की जाए, स्थापना की जाए।
है ना। क्या की थी? ढाका में आवासीय विद्यालय की स्थापना की जाए या योग्य विद्यार्थियों के लिए ऑनर्स का पाठ्यक्रम शुरू किया जाए, विद्यार्थियों के लिए शारीरिक विकास हेतु निर्देशक शारीरिक शिक्षा की नियुक्ति की जाए, बंगाल के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर को कलकत्ता विश्वविद्यालय का क्या बनाए, रेंटर बनाने की अनुशंसा। तो इसका कौन सी सिफारिश नहीं थी? तो इसमें ऑप्शन संख्या चार ये नहीं थी, बाकी तीनों ही थे। यानी जो ढाका में आवासीय विद्यालय की स्थापना करनी थी, योग्य विद्यार्थियों को ऑनर्स का पाठ्यक्रम करवाना था और वहाँ कौन रहेंगे, इन्हीं के विद्यार्थी रहेंगे। इसी कारण विद्यार्थियों के शारीरिक विकास हेतु निर्देशक शारीरिक शिक्षा की क्या की गई, नियुक्ति की गई। अगला देखेंगे क्रिप्स मिशन और शिमला सम्मेलन के बारे में विचार विमर्श कीजिए। किसके कांग्रेस नेतृत्व में उस समय क्या किया उसके बारे में आपको बताना है। पहला राजेंद्र प्रसाद है, दूसरा जवाहरलाल नेहरू, तीसरा अब्दुल कलाम आजाद और चौथा है महात्मा गांधी। तो इस समय क्रिप्स मिशन और शिमला सम्मेलन विचार कांग्रेस का अधिवेशन, इसका जो नेतृत्व वो किया था अब्दुल कलाम आजाद ने किया था। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी प्रांत और प्रधानमंत्री जो उन्नीस से जो सैंतीस के बाद के चुनाव हुए तो उसके बाद में विभिन्न जो भारत के प्रांतों के ये प्रधानमंत्री बने, इनमें सुमेलित यानी सही नहीं। बम्बई का बीजी खेर, मद्रास के सी राजगोपालाचारी, मध्य प्रांत के डॉक्टर एन बी खरे और उड़ीसा के डॉक्टर कृष्णदेव। तो इसमें से सही कौन सा है? आपको क्या करना है, इसमें से सही का चुनाव करना, कौन सा सही है। तो इसका आंसर आपको बताना है। तो इस प्रश्न को भी क्या कर दिया गया है, डिलीट कर दिया गया है, क्योंकि वैसे आपको बता दूं, देखो बीजी जो खेर है वो मुंबई के प्रधानमंत्री थे, सी राजगोपालाचारी है ये मद्रास के थे, जबकि जो मध्य प्रांत के डॉक्टर एन बी जो खरे वो भी थे यहाँ के, और दूसरा उड़ीसा के जो कौन थे, कृष्ण चंद्र देव की जगह थे हरे कृष्णा महताब थे। वैसे तो ऑप्शन ये होना चाहिए सही, लेकिन देखो इसका क्या, क्योंकि rpsc ने इसके बारे में निर्णय कैसे लिया है वो तो rpsc ही जानती है। नेक्स्ट हम आगे देखेंगे क्वेश्चन संख्या है 48।
उन स्थानों या उस युग्म का चयन कीजिए जहां दोनों स्थानों पर भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान क्या की गई थी, समांतर सरकारों का गठन हुआ। ऐसे तीन सरकारों का था, एक तो सतारा और तालचर बिल्कुल सही है, ये दोनों ही हैं, है ना। सतारा महाराष्ट्र, तालचर उड़ीसा, फिर मिदनापुर के अंदर भी हुई थी। तो इसमें से दोनों में यही था। तो ऑप्शन संख्या जो एक है इसका वो क्या होगा, सही होगा। अगला क्वेश्चन संख्या है उनचास, संविधान सभा के क्या थे, अंतरिम अध्यक्ष कौन थे, है ना। तो अंतरिम अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। नेक्स्ट है पचासवा, जूनागढ़ के जो दीवान जिन्होंने बाध्य होकर के जूनागढ़ का जो प्रशासन संभालने हेतु क्या किया था, भारत सरकार को आमंत्रित किया था। कौन थे, के एम मुंशी थे, मिर्जा इस्माइल, शाहनवाज भुट्टो या लियाकत अली खान। तो ये कौन थे उस समय, शाहनवाज भुट्टो। तो पहले जो सेक्शन के अंदर इन पचास क्वेश्चन, अगले पचास क्वेश्चन का जो हम विवेचन दूसरे पार्ट के अंदर करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। क्वेश्चन संख्या इक्यावन देखेंगे। इससे पहले का अगर आपने पार्ट नहीं देखा तो प्लेलिस्ट के अंदर जाकर देख लीजिए। ओल्ड क्वेश्चन पेपर का जो सोल्व्ड आंसर है इस नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसके अंदर जाकर देख लीजिए, जिसमें फर्स्ट पेपर के तीनों पार्ट अपलोड हैं। इसके अलावा जो सेकंड पार्ट है इसका भी, सेकंड पेपर का भी क्या है, पहला पार्ट अपलोड है, जिसमें एक से पचास तक के क्वेश्चन। आज हम इक्यावन से आगे देखेंगे। तो इसमें है पहला क्वेश्चन, नारा विश्वास करो आज्ञा पालन करो लड़ो, ये किससे संबंधित, नाजीवाद से है, फांसीवाद से, साम्यवाद से या साम्राज्यवाद से, किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है फांसीवाद से। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए, ए तो है कथन और आर क्या है इसका कारण है, ये दो वक्तव्य दिए गए हैं। तो ए क्या है, ए कह रहा है लावेस मुसोलिनी समझौता 1925 ने उत्तरी अफ्रीका में इटली को कई लाभ दिए, और आर इसका कारण है फ्रांस इटली को जर्मनी के साथ जाने से रोकना चाहता था। तो इसके बारे में कौन सा सही है उसका आंसर देना है आपको। अगर सही है तो क्या वो पहले कथन की सही व्याख्या करता है या नहीं करता है, तो इसके बारे में देखेंगे। तो हम इसे विचार करेंगे कि लावेस मुसोलिनी जो समझौता 1925 में हुआ था उसने उत्तरी अफ्रीका के अंदर इटली को कई लाभ दिए, बिल्कुल सही आंसर है ना। यानी इस लावेस मुसोलिनी जो समझौता जो 1925 में हुआ था इसने उत्तरी अफ्रीका के अंदर इटली को बहुत सारे लाभ दिए। दूसरा है फ्रांस इटली को जर्मनी के साथ जाने से रोकना चाहता, ये भी बिल्कुल सही, इसका कारण यही था। इसी कारण उसने क्या किया था, मुसोलिनी के साथ समझौता किया था, क्योंकि फ्रांस जो इटली को जर्मनी के साथ क्या करना था, जाने से रोकना था। इसका आंसर संख्या एक सही होगा, ए आर दोनों सत्य हैं और आर ए की क्या करता है, सही व्याख्या करता है। अगला जो क्वेश्चन देखेंगे, वो क्वेश्चन है, हिटलर की विदेश नीति के अंदर लेबेन्सरॉम क्या है? है ना, हिटलर की जो विदेश नीति है इसके अंदर लेबेन्सरॉम क्या है? ऑस्ट्रेलिया को जर्मनी के साथ मिलाने की इच्छा है, जर्मनी के जो भू क्षेत्रीय विस्तार का लक्ष्य है, यहूदियों के पृथक्करण की नीति है या रूस के विरोध की नीति है। तो देखेंगे इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन संख्या दो, जर्मनी के भू क्षेत्रीय जो विस्तार है उसका क्या है, लक्ष्य है। यानी हिटलर की विदेश नीति के लेबेन्सरॉम का अर्थ है जर्मनी की जो भू क्षेत्रीय नीति है उसका क्या करना था, उसको विस्तार करना था, इसी से ये संबंधित है। नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन संख्या चौवन, नवंबर 1936 के साम्यवाद विरोधी समझौता हुआ था, फ्रांस और जर्मनी के बीच हुआ था, इटली या जर्मनी के बीच, जर्मनी और जापान के बीच या जर्मनी और स्पेन के बीच में। तो ये समझौता किसके बीच में हुआ? तो ये सब समझौता हुआ था वो हुआ था जर्मनी और जापान के बीच। ऑप्शन संख्या थ्री सही है। नेक्स्ट हम प्रश्न देखेंगे, पुनर्जागरण के दौरान कला में आया बदलाव, यानी कला के अंदर पुनर्जागरण के दौरान क्या बदलाव आया था उसको देखेंगे। ए कह रहा है कलाकारों द्वारा गिल्ड का नियंत्रण कम हुआ, बी कह रहा है कला में सौंदर्य का निरूपण बढ़ा, सी कह रहा है कलाकार संवे सामाजिक स्तर में ऊपर उठे, जबकि डी कह रहा है मूर्ति शिल्प एक स्वतंत्र कला के रूप में उभरी। तो पूछा कि इनमें से कौन सत्य, जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें से कौन से सत्य, जो सत्य है उनको ही आपको बताना है। तो देखो पहला हम देखेंगे पुनर्जागरण कला के बदलाव या कलाकारों पर जो गिल्ड का नियंत्रण कम हुआ, तो बिल्कुल सही है। दूसरा कला में सौंदर्य का निरूपण बढ़ा, ये भी सही है। तीसरा कलाकार संवे सामाजिक स्तर में ऊपर उठे, ये भी सही है। और चौथा मूर्ति शिल्प एक स्वतंत्र कला के रूप में, ये सही है। यानी ये चारों ही सही है। तो ऑप्शन संख्या होगा चार ए बी सी डी, ये सभी क्या है इसमें सही है। अब देखेंगे क्वेश्चन संख्या छप्पन है, निम्नलिखित में से कौन फ्लोरेंस के अंदर पैदा नहीं हुआ था? यानी इसमें से तीन ऐसे जो फ्लोरेंस के अंदर पैदा हुआ था, एक नहीं हुआ था। तो कौन नहीं हुआ था उसको ध्यान रखना, नहीं हुआ। दोनातेलो, राफेल, फिलिप्पो लिप्पी या गिब्रटी। तो इसका सही आंसर होगा राफेल। राफेल है जो क्या है फ्लोरेंस में पैदा नहीं हुए थे। नेक्स्ट हम देखेंगे पुनर्जागरण की प्रथम नग्न मूर्ति कौन सी थी? डेविड की थी, पिएटो की थी, क्रिएशन ऑफ एडम्स या सेंट मार्क की थी, कौन सी थी? तो जल्दी से आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर होगा पुनर्जागरण की जो प्रथम नग्न मूर्ति है वो किसकी थी? डेविड की थी। नेक्स्ट हम देखेंगे एक सुमेलित करने वाला क्वेश्चन है। एक तरफ पुनर्जागरण के लेखक है और दूसरी तरफ उनके द्वारा किए गए कार्य। कार्य का मतलब उन्होंने कौन कौन सी पुस्तकें लिखी थी वो है। तो Boccaccio, Montaigne, Francis Bacon, Cervantes, the Decameron, S S S, Novus argument, Don Quixote. तो इनमें से किसने कौन सी पुस्तक ली? तो देखो डेकामेरॉन के लेखक कौन है? बुकासियो है।
और जो दूसरी पुस्तक है द एसेस के लेखक भी कौन है? मोस्टेन है। जबकि नोवन आर्गेन के लेखक कौन है? फ्रांसिस बेकन है। जबकि डॉन क्विकजॉन के लेखक कौन है? सर्वंतेस। यानी इसका सही होगा ऑप्शन संख्या चार, एक, दो, तीन, चार। नेक्स्ट हम देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा अमेरिकन बस्तियां और उनके संस्थापक में से सुमेलित नहीं है। यानी आगे क्या दिया गया है? अमेरिकी बस्तियों के नाम दिए गए हैं और पीछे की साइड उनके क्या दिए गए हैं? उनके संस्थापकों के नाम। तो कौन इसमें है जो इसका संस्थापक नहीं है, यानी सुमेलित नहीं है, गलत है। तो Maryland Lord Baltimore, Georgia James Edward Oglethorpe, जबकि Pennsylvania William Penn, Connecticut Roger William. तो इसमें से कौन सा नहीं है? चौथा नहीं है, बाकी तीनों ही क्या सुमेलित हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे कि उसमें नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, ए को कथन और आर को क्या कहा गया? कारण कहा गया। तो कथन क्या है? प्रोटेस्टेंट आंदोलन का मूलभूत सिद्धांत कैथोलिक पुजारीवाद पर क्या था? आपत्ति था। कारण है आर, प्रोटेस्ट आंदोलन ने सार्वभौम पुजारीवाद के सिद्धांत का क्या किया था? समर्थन किया था। तो इसको आपको ध्यान से पढ़ना है, है ना। तो इसमें से पूछा गया कि इसमें से कौन सा सही है, कौन सा गलत है, या दोनों ही सही है। सही है तो क्या कथ, जो कारण है वो कथन की क्या करता है, सही व्याख्या करता है या नहीं करता। तो हम देखेंगे प्रोटेस्ट आंदोलन का जो मूलभूत सिद्धांत है वो क्या है? कैथोलिक पुजारीवाद पर आपत्ति से था, बिल्कुल सही है। प्रोटेस्ट आंदोलन ने सार्वभौम पुजारीवाद के सिद्धांत का सही किया था, ये भी बिल्कुल सही है। तो मतलब क्या था, जो ये जो सार्वभौम पुजारीवाद का सिद्धांत है इस कैथोलिक पुजारीवाद के विरुद्ध ही लाया था, इसी कारण इसका विरोध किया था, इसी कारण आपत्ति थी, है ना। तो ये क्या है, इसकी सही व्याख्या भी करता। तो इसका ऑप्शन संख्या ए सही होगा। ए आर दोनों सत्य हैं और आर ए की क्या करता है, सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉरबर्ग कोलोक्यू क्या थी? ये क्या थी? ये लूथर और थॉमस मुंतजर के बीच में एक बहस थी, या लूथर और ज्विंगली के बीच में एक बहस थी, या प्रोटेस्टेंटों को ख़त्म करने हेतु जारी पवित्र रोमन सम्राट का आदेश था, या पवित्र रोमन सम्राट और जर्मन शासकों के बीच प्रोटेस्टेंटों की मान्यता हेतु संधि थी। तो इसमें से कौन सा सही है, जल्दी से आप बताएं। तो जो मॉरबर्ग कोलोक्यू क्या थी, ये इसका ऑप्शन संख्या दो सही होगा, यानी लूथर और ज्विंगली के बीच एक क्या थी, बहस थी। नेक्स्ट देखेंगे स्कॉटलैंड के प्रिस्बिटेरियन चर्च का संस्थापक कौन था? जॉन नॉक्स था, कॉल्विन था, मेरी स्टुअर्ट था, थॉमस मुंजर था। इसमें से कौन था, इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन संख्या एक, जॉन नॉक्स। नेक्स्ट हम देखेंगे कान कार्टेज क्या था, है ना।
जो कान कार्टेज है या कॉनकॉर्डेट है जो वो क्या था, इसके बारे में आपको आंसर देना है कि वो धार्मिक विरोधियों हेतु लड़ने हेतु क्या थी, सेना थी, या कैथोलिक चर्च द्वारा संचालित धार्मिक अदालत थी, या कैथोलिक चर्च और किसी देश के बीच विधिक समझौता था, या किंग एडवर्ड अष्टम और कैथोलिक चर्च के मध्य हुआ एक विधिक अनुबंध था। तो इसका सही आंसर है वो होगा ऑप्शन संख्या है जो तीन, यानी कैथोलिक चर्च और किसी देश के बीच में होने वाला ये क्या था, विधिक समझौता था। अगला हमारा क्वेश्चन है, अठारहवीं सदी के दौरान ब्रिटिश आर्थिक विकास का वर्णन करने के लिए किसने औद्योगिक क्रांति शब्द को लोकप्रिय बनाया था? ये ध्यान रखना, लोकप्रिय किसने बनाया था, है ना। तो इसका सही आंसर वैसे आपको पता चल गया होगा अब तक, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर इसका क्या कर दे, आंसर दे दे। इसमें कौन थे? Karl Marx, Max Weber, Arnold Toynbee या रॉबर्ट ओवन। तो ब्रिटिश आर्थिक विकास का, तो ब्रिटिश आर्थिक विकास का वर्णन करने के लिए औद्योगिक क्रांति शब्द को लोकप्रिय बनाने वाले थे ये ब्रिटेन की थे अर्नोल्ड टॉयनबी। नेक्स्ट हम देखेंगे नीचे दिए गए वक्तव्य को क्या करना है, पढ़ना है, और वो वक्तव्य क्या है, वाणिज्यवाद की नीति 19वीं शताब्दी तक यूरोपीय राष्ट्रों द्वारा क्या की गई, त्याग दी गई थी। कारण है औद्योगिक क्रांति ने पूंजीवाद के लिए क्या कर दिया, मार्ग प्रशस्त कर दिया। उपयुक्त में से सही उत्तर का चयन कीजिए, यानी कौन सा इसमें से सही है, कौन सा गलत है, या फिर दोनों ही सही है, या फिर दोनों ही क्या है, गलत है। तो हम देखते हैं कि वाणिज्यवाद की नीति है जो 19वीं शताब्दी तक यूरोपीय राष्ट्रों द्वारा क्या की गई, त्याग दी गई, यानी छोड़ दी गई थी, ये बिल्कुल सही है। दूसरा आर भी क्या, औद्योगिक क्रांति ने पूंजीवाद का मार्ग बिल्कुल ही सही, यूरोपीय देशों के अंदर औद्योगिकवाद ने क्या कर दिया, पूंजीवाद का मार्ग प्रशस्त किया, तो दोनों ही सही है। इसका ऑप्शन संख्या ए सही होगा, ए और आर दोनों ही क्या है, सत्य है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से गलत जोड़े को आपको क्या करना, पहचाना कि इसमें से गलत कौन सा है। हेनरी कॉर्ड ने पडलिंग, या जॉन के ने स्पिनिंग जेनी, या एडमंड कार्टराइट ने पावरलूम, तो ई एल विटनी ने कॉटन जिन। तो इसमें से किसका किसने आंसर दिया था, है ना, तो सही आंसर दीजिए। तो कॉटन जिन का जो आविष्कार है वो ई एल विटनी ने किया था, पावरलूम का आविष्कार भी एडमंड कार्टराइट ने किया था, लेकिन स्पिनिंग जेनी का आविष्कार जॉन के ने नहीं किया था। तो जॉन के ने जो की थी वो क्या थी, फ्लाइंग शटल थी, है ना। तो उसका जो उड़न तश्तरी करगे थे ना, उनका आविष्कार किया था, जबकि हेनरी कॉर्ड ने पडलिंग का किया था, ठीक है। तो बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर संख्या दो गलत होगा, स्पिनिंग जेनी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 67 है, अमेरिकन क्रांति को प्रेरित करने वाली एक पुस्तक थी राइट ऑफ कॉलोनीज एग्जामिन, किसने लिखी थी? इसके लेखक का नाम बताना, किसने लिखी थी? सैमुअल एडम्स ने लिखी, जेम्स ओटिस ने, पैट्रिक हेनरी या स्टीफन हॉपकिन ने। तो इसके लेखक थे स्टीफन हॉपकिन।
नेक्स्ट हम देखेंगे 1765 के क्वार्टर एक्ट के अधिनियम द्वारा। इसके द्वारा क्या किया गया? 1765 का जो क्वार्टर अधिनियम लाया था, अमेरिकी बस्तियों को ब्रिटिश सेना द्वारा किए गए व्यय के एक हिस्से का भुगतान करने के लिए बाध्य किया। अमेरिकन जो बस्तियां हैं उनकी कागजी मुद्राओं को क्या कर दिया? प्रतिबंधित कर दिया। अन्य देशों से रम के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया। अमेरिकी बस्तियों केवल ब्रिटिश जहाज़ों के माध्यम से ही क्या किया गया? व्यापार करने के लिए मजबूर किया। तो इसमें से इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन संख्या एक, 1765 के क्वार्टर अधिनियम के द्वारा अमेरिकी बस्तियों को ब्रिटिश सेना पर किए गए व्यय के एक हिस्से का भुगतान करने के लिए क्या किया गया? इसमें बाध्य किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉलोनी जिसने प्रथम महाद्वीपीय कांग्रेस में क्या किया था? भाग लिया था। यानी अमेरिका की वो कॉलोनी थी या वो उपनिवेश कह सकते हैं जिसने क्या किया? प्रथम महाद्वीपीय कांग्रेस थी उसमें भाग नहीं लिया था। इसमें कौन था? वर्जीनिया, मेरीलैंड, जॉर्जिया या कनेक्टिकट। तो इसमें से कौन था? इसमें से था जॉर्जिया। जॉर्जिया ने प्रथम जो महाद्वीपीय कांग्रेस हुई थी उसमें क्या किया था? भाग नहीं लिया था। नेक्स्ट है, क्रांति पूर्व फ्रांस को निम्नलिखित में से किस वित्त मंत्री ने मुक्त व्यापार की नीति का अनुसरण करने का सुधार दिया? नेकर, तुर्गो, कैलोन या ब्रीने। इसमें से कौन था जिसने क्या किया था? क्रांति से पहले मुक्त व्यापार की नीति का अनुपालन करने था। मुक्त व्यापार की नीति किसके लिए थी? इसके लिए आपको ध्यान रखना तुर्गो ने कहा था, या ना, तुर्गो ने, फ्रांस का वित्त मंत्री था तुर्गो, उसने कहा था मुक्त व्यापार की नीति का क्या कीजिए? अनुपालन कीजिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन संख्या इकहत्तर, सुधार जो राष्ट्रीय विधानसभा सत्रह सौ उनासी से सत्रह सौ इक्यानवे द्वारा क्रियान्वित नहीं किया गया, ये भी क्वेश्चन फ्रांसीसी क्रांति से ही संबंधित है। तो मानव अधिकारियों की घोषणा था, विभाग और कम्यून में फ्रेंच प्रशासन का विभाजन था, या चर्च की भूमि का राष्ट्रीयकरण, या मैट्रिक प्रणाली की शुरुआत था। तो इसमें से क्या था ऑप्शन सही? तो इसमें से कौन सा था ऑप्शन जो क्रियान्वित नहीं किया था? मैट्रिक प्रणाली की जो शुरुआत थी ये क्रियान्वित नहीं किया गया था, बाकी सारे क्रियान्वित किए गए थे। यानी मानव अधिकारों की घोषणा थी, विभाग और कम्यून के बीच में फ्रेंच प्रशासन का विभाजन कर लिया गया, चर्च की भूमिका भी क्या कर लिया गया? राष्ट्रीयकरण कर लिया गया। लेकिन मैट्रिक जो प्रणाली उसकी क्या की गई थी? शुरुआत नहीं की गई थी। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जैकोबिन दल का सदस्य नहीं था? हमेशा ऐसे पूछे जाते हैं, सेकंड ग्रेड में भी पूछे गए, फर्स्ट ग्रेड में भी पूछे गए। यानी कौन इसका सदस्य नहीं था? जैकोबिन पार्टी, मारा नहीं था, मैडम रोला नहीं था, दांतो या रोबस्पियर। तो देखो अब हमने एक ट्रिक भी है इसकी, जो जैकोबिन के सदस्यों की, मारा दांतों से रोब, है ना, मारा दांतों से क्या रोब, है ना। तो इससे ये तो तीनों हो गए, तो इसमें कौन था? मैडम रोला जो इनसे क्या था, संबंधित नहीं था, यानी वो जैकोबिन नहीं था, वो जेरोदिस्ट थे, है ना। नेक्स्ट हम देखेंगे नीचे दो वक्तव्य दिए गए, एक को कथन और आर को कारण कहा गया। एक क्या, राष्ट्रीय सम्मेलन सत्रह सौ बानवे से सत्रह सौ पंचानवे ने अनाज की कीमत क्या कर दी, तय की। राष्ट्रीय संविधान सत्रह सौ उनासी से सत्रह सौ इक्यानवे की तुलना में राष्ट्रीय सम्मेलन सत्रह सौ बानवे से सत्रह सौ तिरानवे की जो पंचानवे की जो संरचना है वो क्या थी, निम्न वर्गीय। इस ये भी फ्रांसीसी क्रांति से संबंधित है। तो बताना आपको इसमें से कौन सा सही है, क्या दोनों ही सही है या दोनों में से कोई एक? अगर दोनों ही सही है तो क्या आर वो एक की क्या करता, सही व्याख्या करता है या नहीं करता? तो हम देखेंगे जो राष्ट्रीय सम्मेलन सत्रह सौ बानवे से सत्रह सौ पंचानवे में हुआ था ने अनाज की कीमत दर तय कर दी, यानी कीमत तय कर दी, बिल्कुल सही है। तो दूसरा इसका जो कारण आया कि राष्ट्रीय जो विधानसभा सत्रह सौ उन्नासी से सत्रह सौ इक्यानवे की तुलना में राष्ट्रीय जो सम्मेलन था सत्रह सौ बानवे सत्रह सौ पंचानवे की संरचना निम्न वर्गीय थी, तो ये भी क्या है, सही है। तो इसका क्या होगा आंसर संख्या एक सही होगा। ए आर दोनों सत्य हैं और ए आर की क्या करता है, सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन संख्या जो चौहत्तर है उसके बारे में देखेंगे। तो जो क्वेश्चन संख्या चौहत्तर है, किस वर्ष नेपोलियन फ्रांस का क्या बन गया था, वंशानुगत शासक बन गया था? अठारह सौ दो, अठारह सौ तीन, अठारह सौ चार और अठारह सौ पाँच के अंदर। तो वंशानुगत शासक कब बन गया था? अठारह सौ चार के अंदर। अठारह सौ चार के अंदर जाकर जो नेपोलियन फ्रांस का क्या बन गया था, वंशानुगत शासक बन गया था। नेक्स्ट देखेंगे नेपोलियन की जो महाद्वीपीय प्रणाली उसका मुख्य उद्देश्य क्या था, यानी इस प्रणाली का मुख्य उद्देश्य क्या था? ब्रिटेन के वाणिज्य और व्यापार का विनाश करना, यूरोप पर राजनीतिक नियंत्रण करना, बाल्कन क्षेत्र में रूस के हस्तक्षेप को क्या करना था, रोकना था, या फिर प्रशिया को हराना था। तो इसमें से कौन सा था? ऑप्शन संख्या ए, ब्रिटेन के वाणिज्य और व्यापार को क्या करना था, विनाश करना था, उसको नष्ट करना था, यही उसका मुख्य उद्देश्य था। नेक्स्ट जो हमारा है वो यूरोप में मेटरनिक प्रणाली की पोषक शक्तियां कौन थी, यानी इसका पोषण क्या किसने किया जिसके कारण मेटरनिक प्रणाली है यूरोप के अंदर उभर कर सामने आई थी। तो कौन था? सर्च था, राजशाही थी, जमींदार थे, मध्यम वर्ग थे। तो इसमें से कौन था? तो हम सीधा से देखते हैं, मध्यम वर्ग को अलग करते इसका इनसे कोई बाकी ये तीनों उच्च वर्ग के अंदर आते थे, ये सारे के सारे सर्च, राजशाही है और जमींदार वर्ग, ये क्या थे, इसके पोषक थे। तो इसके ऑप्शन संख्या होगा एक दो तीन राइट। नेक्स्ट है कार्ल्सबाड डिक्रीज के पीछे मेटरनिक का क्या उद्देश्य था? जर्मन राज्यों को नियंत्रित करना था, जर्मन के राष्ट्रवादी जो छात्र संगठनों को नियंत्रित करना था, सर्बों को राजनीतिक संघ बनाने से रोकना था, या प्रशा को जर्मन राज्यों का नेतृत्व करने से रोकना था। तो इसका सही आंसर क्या है? अब तक आपके दिमाग के अंदर आ गया होगा, आया तो कमेंट बॉक्स में जरूर दें।
तो इसका जो सही आंसर है वो होगा ऑप्शन संख्या दो, जर्मन के राष्ट्रवादी जो छात्र है उन संगठनों को क्या करना था, नियंत्रित करना था, यही उनका मुख्य उद्देश्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या देखेंगे 78, इंग्लैंड में कॉर्न लॉ जो 1846 के अंदर लाया गया के विलोपन ने संकेतित किया। क्या संकेतित किया? जमींदार वर्ग कमजोर हो रहा था। 19वीं शताब्दी के मध्य में खाद्यान्न उत्पादन कब हो रहा था? इंग्लैंड संरक्षणवाद की नीति का पालन कर रहा था। इंग्लैंड एक भयंकर अकाल का सामना कर रहा था। तो इसमें से क्या, किसको ये संकेतित करता है? इंग्लैंड का कॉर्न लॉ जो 1846 इसका विलोपन कर दिया गया। तो ये कर रहा है कि जमींदार वर्ग क्या हो रहा था, कमजोर हो रहा था। नेक्स्ट हम देखेंगे इटली के निम्नलिखित में से किस नेता ने on the moral and civil primacy of Italy नामक पुस्तक लिखी थी? सिल्वियो पेलिको है, रोजेटी है, जियोबर्टी या मेजिनी है। इसमें से कौन होगा सही आंसर? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन संख्या थ्री, जियोबर्टी। नेक्स्ट देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा इटली का राज्य और शासक का विवरण सही सुमेलित नहीं। तीन तो सही सुमेलित है, लेकिन इसमें से एक ऐसा है जो सही सुमेलित नहीं। जैसे वेनेशिया सीधे ऑस्ट्रेलिया द्वारा शासित था, मोडोना ऑस्ट्रिया के एक राजकुमार द्वारा शासित था, बोलोना इटली के एक शाही परिवार द्वारा शासित था, सिसली एक ब्रुवो राजकुमार द्वारा शासित था। तो देखो सिसली के अंदर एक ब्रुवो राजवंश सही है, और जबकि वेनेशिया सीधे ऑस्ट्रेलिया द्वारा शासित था, मोडोना ऑस्ट्रिया के एक राजकुमार द्वारा था, जबकि गलत कौन सा ऑप्शन संख्या थ्री है। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन संख्या इक्यासी, किस घटना के पश्चात बिस्मार्क ने कहा हमने दरार को एक कागज के टुकड़े से क्या कर दिया, ढक दिया, यानी उसको हमने दरार को दिखने नहीं दिया उनके बीच। वियना कांग्रेस में कहा, गैस्टाइन समझौते में कहा, फ्रैंकफर्ट संधि के समय कहा या प्राग की संधि के समय। तो ये कहा था उन्होंने गैस्टाइन की संधि के समय। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो फ्रांस पर्सा युद्ध 1870-71 का तत्कालीन कारण क्या था? स्पेन का उत्तराधिकार पर विवाद था, स्लेगविंग होल्स्टीन के प्रशासन पर विवाद था, या आर्सिनी द्वारा नेपोलियन तृतीय की हत्या का प्रयास, प्रयास था, अल्सास लॉरेंस के नियंत्रण पर विवाद था। तो इसमें से कौन सा सही होगा? तो इसमें से सही है ऑप्शन संख्या एक, यानी स्पेन के उत्तराधिकार पर विवाद था। यही इसका क्या था, फ्रांस और पर्सा के बीच में जो अठारह सौ सतहत्तर इकहत्तर का युद्ध हुआ था, इसका तत्कालीन कारण था। नेक्स्ट है क्वेश्चन, बुद्धि उत्तमो था। बुद्धि उत्तमो क्या था? एक जापानी सुधारवादी सोसाइटी थी, एक हिंद चीनी राजनीतिक दल था, एक इंडोनेशियाई गुप्त सोसाइटी थी, या एक इंडोनेशियाई क्या था, राष्ट्रवादी संगठन था। तो इसमें से कौन सा सही है? तो इसमें से ऑप्शन संख्या चार, यानी बुद्धि उत्तम क्या था, एक इंडोनेशियाई राष्ट्रवादी संगठन था। नेक्स्ट है टाइडिंग मैकडफ अधिनियम निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित था? फिलीपींस से, इंडोनेशिया, वियतनाम या कंबोडिया। तो ये किससे संबंधित था? जल्दी आंसर दीजिए। तो ये संबंधित था फिलीपींस से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूजवेल्ट कोरोलरी क्या थी? न्यू डील में निर्मित एक कृषक सहायता कार्यक्रम था। लातिन अमेरिकी देशों से संबंधित मुद्दों पर संयुक्त राज्य अमेरिका के हस्तक्षेप के अधिकार की घोषणा थी। रूजवेल्ट द्वारा जोड़ा गया अटलांटिक चार्टर का हिस्सा था। फिलिस्तीन के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा घोषित किया गया विशेष पैकेज था। तो ये क्या था? तो इसका ऑप्शन संख्या दो सही होगा। रूजवेल्ट कोरोलरी क्या था? लातिन अमेरिकी देशों से संबंधित मुद्दों पर संयुक्त राज्य अमेरिका के हस्तक्षेप के अधिकारों की क्या थी? घोषणा थी। नेक्स्ट है, इसमें क्या करना? मिलान करने से सूची वन के अंदर साम्राज्यवाद की कतिपय अवधारणा दी गई और सूची दो में उनके पर्वतों के नाम दिए गए। तो आपको क्या करना? इन दोनों का मिलान करना। जैसे गोरे लोगों का बोझ, सामंतवाद के अवशेष, पूंजीवाद की अवस्था, पूंजीवादी व्यवस्था का विचलन, दूसरी तरफ है शुम्पीटर, मार्क्स, किपलिंग और हॉब्सन। तो हम देखेंगे गोरे लोगों का बोझ, ये अवधारणा किसकी थी? ये अवधारणा थी किपलिंग की। गोरे लोगों का बोझ, ऐसी अवधारणा किसकी थी? साम्राज्यवाद संबंध किपलिंग की। सामंतवाद का अवशेष, तो ये था किसका? शुम्पीटर का था, उसकी अवधारणा थी। पूंजीवाद की एक अवस्था, पूंजीवाद की एक अवस्था दो से किससे थी? कार्ल मार्क्स। और पूंजीवादी व्यवस्था का विचलन ये किससे था? हॉब्सन से। यानी कौन सा होगा इसका सही ऑप्शन संख्या थ्री, तीन एक दो चार होगा। नेक्स्ट है, रूस की सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी का संस्थापक कौन था? लेनिन था, प्लेखनोव था, ट्रॉट्स्की था या स्टालिन था? तो इसका जो संस्थापक था ऑप्शन संख्या दो प्लेखनोव था। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म श्वेत सेना कमांडर और कमांडिंग क्षेत्र से सुमेलित नहीं है? यानी क्या है? गलत है। तीन सही है, एक गलत है। कोलचक साइबेरिया, डेंसिक दक्षिण रूस, यूडेनिक उत्तरी पश्चिमी फ्रांस, कैल्डिन पश्चिमी रूस। तो इसमें से ये तीनों ही सही है। तो इसका मतलब कौन सा होगा इसका गलत? कैल्डिन पश्चिमी रूस, यानी ऑप्शन संख्या चार इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे ब्रेस्ट लिटोवस्की संधि के द्वारा नीचे दिए गए देशों के किस समूह को स्वतंत्र घोषित किया गया? Romania, Poland, Finland, Poland, Latvia, Uzbekistan, Belarus, Ukraine, Finland, Poland, Czechoslovakia या बेलारूस। तो इसमें से वो कौन सा युग्म है जिन देशों को इस संधि के द्वारा क्या किया गया था? आजाद यानी स्वतंत्र घोषित कर दिया। तो ऑप्शन संख्या तीन है बेलारूस, यूक्रेन और फिनलैंड को जो ब्रेस्ट लिस्टोवक की संधि के द्वारा क्या कर दिया गया? स्वतंत्र घोषित कर दिया गया। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान रूस ने युद्ध साम्यवाद का क्या था? हिस्सा था, यानी वार ऑफ कम्युनिस्ट जो रशिया का था उसका सामुदायिक कृषि था, किसानों से अधिशेष का जो खाद्यान्न का बलात् अधिकरण था, पंचवर्षीय योजना थी या मुक्त व्यापार था। तो इसमें से ऑप्शन आपका कौन सा सही होगा? ऑप्शन संख्या दो होगा, किसानों से अधिशेष खाद्यान्न का बलात् अधिकरण। यही तो रूस ने युद्ध साम्यवाद का उसका क्या था? एक हिस्सा था। नेक्स्ट देखेंगे, इसको भी सुमेलित करना है।
है ना। प्रथम विश्व युद्ध के पूर्व संगठन और वर्ष। तो ये तो क्वेश्चन हुबहू फर्स्ट ग्रेड के अंदर आ गया था इतिहास के अंदर। ट्रिपल अलायंस, इंग्लैंड फ्रांस संधि, रूस फ्रांस संधि, ट्रिपल अतांत, इस तरफ सन अठारह सौ बयासी, अठारह सौ बानवे, उन्नीस सौ चार, उन्नीस सौ सात। तो इसमें से कौन सा किससे संबंधित है उसका आपको क्या करना है, मिलान करना है और मिलान करके आपको बताना है कि इसमें से क्या सही है और क्या गलत है। तो पहला इसका ऑप्शन है ट्रिपल अलायंस। तो ट्रिपल अलायंस किससे संबंधित है? अठारह सौ बयासी में, यानी ट्रिपल अलायंस का गठन कब हुआ था? अठारह सौ बयासी के। और इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में संधि कब हुई थी? तो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में संधि हुई थी उन्नीस सौ चार के अंदर। तीसरा है रूस और फ्रांस के बीच में संधि कब हुई थी? तो रूस और फ्रांस के बीच में संधि हुई थी अठारह सौ बानवे। और जबकि ट्रिपल जो अतांत है उसका निर्माण हुआ था उन्नीस सौ सात के अंदर, यानी इसका ऑप्शन संख्या होगा एक सही, एक तीन दो चार। नेक्स्ट हम देखेंगे अगातिर कांड में निम्नलिखित में से कौन सी दो यूरोपीय शक्तियां आमने सामने थी? फ्रांस और जर्मनी थी, फ्रांस एंड इंग्लैंड, फ्रांस और इटली या इटली या जर्मनी। किन दोनों देशों के बीच में इसका झगड़ा था? अगादिर कांड हुआ इसके कारण, तो इससे था फ्रांस और जर्मनी के बीच में। नेक्स्ट हम देखेंगे उन शाही वंशों को चुनिए जो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान या तुरंत बाद क्या हो गए थे, समाप्त हो गए। इसमें लिखा है होहेन जोलर्नबर्ग, ओटोमन, हैब्सबर्ग, रोमानोव। तो इसमें से सही क्या होगा? सही कथन का आपको क्या करना, चुनाव करना। तो सही कथन ये चारों ही थे, ऑप्शन संख्या चार, यानी इन सब का क्या हो गया था प्रथम विश्व युद्ध के दौरान या इसके बाद इन सभी का क्या हो गया था, विनाश हो गया था। इन ये वंश क्या हो गए थे, समाप्त हो गए थे। नेक्स्ट नीचे दो वक्तव्य दिए गए, एक कथन है और एक क्या है, कारण। कथन है प्रथम विश्व युद्ध के उपरांत मोटे तौर पर यूरोप का मध्यम वर्ग प्रतिक्रियावादी बन गया। दूसरा, यूरोप मध्यम वर्ग युद्ध के आर्थिक परिणामों से क्या था, पूरी तरीके से प्रभावित हुआ था। तो देखो क्या होता है, तो बिल्कुल सही है, प्रथम विश्व युद्ध के उपरांत मोटे तौर पर यूरोप का मध्यम वर्ग प्रतिक्रियावादी बन गया था। क्यों बना था, इसका कारण था यूरोप का मध्यम वर्ग युद्ध के आर्थिक परिणामों से बुरी तरीके से क्या हुआ था, प्रभावित हुआ था। तो इसका यही आंसर क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे किस घटना से शीत युद्ध की औपचारिक शुरुआत मानी जाती, कौन सी घटना जिसे औपचारिक, यूनान के गृह युद्ध में अमेरिका का हस्तक्षेप का निर्णय, बर्लिन संकट, नाटो का संगठन, सोवियत संघ का परमाणु शक्ति के रूप में उभरना। तो किस घटना से शुरुआत मानी जाती है? शुरुआत मानी जाती है यूनान के जो गृह युद्ध में अमेरिका के प्रवेश का, हस्तक्षेप का जो निर्णय लिया गया था अमेरिका द्वारा, उसी के कारण ये शीत युद्ध की क्या होती है, शुरुआत होती है। नेक्स्ट, अमेरिकी राजनेता जिसने प्रबल तरीके से कगारवाद की नीति का क्या किया था, पालन किया था। तो कौन सा वो था, रूजवेल्ट था, हेनरी किसिंगर था, ट्रूमैन था या जॉन फॉरेस्टर जो डलेस था। तो इसमें से कौन था कगारवाद की नीति को जो अवलंबन करने वाला था? जॉन फो, फोस्टर डलेस। नेक्स्ट हम देखेंगे निर्गुट आंदोलन यानी नाम का तीसरा सम्मेलन कहाँ हुआ था? बेलग्रेड के अंदर हुआ था, लुकासा में हुआ था, दिल्ली में हुआ था या काहिरा में? तो ये हुआ था लुकासा के अंदर। नेक्स्ट हम देखेंगे अंठानवा, doctor W E B Du Bois कौन थे? ये रूस के साम्यवादी नेता थे या प्रसिद्ध धर्म सुधारक थे या नेता जो काले लोगों के हितों के लिए संघर्षरत रहा, अमेरिकी नोबेल पुरस्कार विजेता और वैज्ञानिक थे। तो क्या थे doctor W E B Du Bois? क्या थे? ऑप्शन संख्या तीन से का नेता जो काले लोगों के हितों के लिए क्या था, संघर्षरत रहा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र संघ का क्या था, मूल सदस्य? मूल सदस्य कौन? जापान, भारत, स्विट्जरलैंड या इटली। तो इसमें से मूल सदस्य कौन है? भारत है। भारत इसकी स्थापना के समय से ही इसका क्या है, सदस्य है। नेक्स्ट है, सोवियत संघ में गोर्बाचेव द्वारा अपनाई गई पेरेस्ट्रोइका नीति का क्या अर्थ है? नियंत्रीकरण है, सुधार, खुलापन या औद्योगिकरण। तो ये कैसी नीति थी? ये नीति थी सुधार से संबंधित, है ना। तो ये थे सौ क्वेश्चन। इसके अंदर देखें नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम क्वेश्चन संख्या 101 से 150 तक का अध्ययन करेंगे। ये पार्ट कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद। क्वेश्चन संख्या 101 के निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा प्राग ऐतिहासिक स्थल ताम्रपाषाण कालीन काल से क्या है संबंधित? कौन है? तिलवाड़ा, बूढ़ा तस्कर, बालाथल या बागौर। इसमें से कौन सा प्राग ऐतिहासिक स्थल तो है ये सभी चार, लेकिन कौन सा ताम्रपाषाणिक काल से संबंधित? तो इससे संबंधित उत्तर संख्या तीन, बालाथल। बालाथल क्या है? राजस्थान का जो ताम्रपाषाणिक स्थल है। नेक्स्ट देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा युग्म यानी मुद्रा और उनके जारीकर्ता में सुमेलित नहीं? झाड़शाही। तो झाड़शाही मुद्रा किसने? जयपुर राज्य ने चलाई थी। विंशोपोक मुद्रा चाहमान वंश ने, विजयशाही बीकानेर राज्य ने, डब्बूशाही मेवाड़ राज्य ने। तो इसमें क्या होगा? झाड़शाही जयपुर की सही है, विंशोपोक चाहमान वंश सही है, डब्बूशाही मेवाड़ राज्य की सही है। तो गलत कौन सा होगा? ऑप्शन संख्या तीन, विजयशाही बीकानेर से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट हम देखेंगे 103, अधोलिखित अभिलेखों का क्या करना, सही कालक्रम आपको चुनना यानी आरोही क्रम। बिजोलिया अभिलेख, नेमिनाथ अभिलेख, घोसुटी अभिलेख और बुचकला अभिलेख, यानी इसका कालक्रम क्या है, इस कालक्रम को आपको बताना है। तो इसमें सबसे पहले था घोसुटी अभिलेख, सबसे प्राचीन इनमें से घोसुटी था। दूसरे नंबर पर बुचकला है, बुचकला के बाद बिजोलिया अभिलेख और सबसे अंत में क्या, नेमिनाथ। यानी इसका सही होगा ऑप्शन संख्या दो, तीन, चार, एक और दो। नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन संख्या 101, कालीबंगा में प्राप्त चबूतरे निर्मित है ना। कालीबंगा में जो प्राप्त चबूतरे वो किससे निर्मित है? लकड़ी से है, मिट्टी की ईंटों से है, पत्थर से, लकड़ी और धातु से। तो देखो लकड़ी से तो उस समय कोई था नहीं, न पत्थरों का इतना प्रयोग होता, तो प्रयोग किसका होता था? मिट्टी की ईंटों का। तो ऑप्शन संख्या दो सही है, किससे निर्मित थे? मिट्टी की ईंटों के। क्वेश्चन संख्या जो 105 है, राजस्थान के इतिहास का निम्नलिखित में से कौन सा साहित्यिक स्रोत संस्कृत भाषा के अंदर से समराइज का, कोवलीमाला, पृथ्वीराज विजय, राजरूप। तो इसका पृथ्वीराज विजय संस्कृत भाषा में लिखा गया, जिसकी रचना किसने की थी? जयानक ने की थी। नेक्स्ट देखेंगे निम्नलिखित में से किसने बालाथल का उत्खनन किसने किया था? एस आर राव ने, बीलाल, के एन पुरी या वी एन मिश्रा ने। तो किसने किया था इसका उत्खनन? इसका उत्खनन किया था वी एन मिश्रा ने ही किया था। नेक्स्ट हम देखेंगे प्राचीन स्थल जहां से मेनाडर की क्या मिली है, मुद्राएं मिली। कहाँ से? बैराट से, रण से, नगर से या रंगमल से। तो इसका होगा बैराट से मिली है मेनाडर की, यूनानी शासक था, उसकी यहाँ से मुद्राएं मिली है। संस्कृत कवि राजशेखर किसके दरबार के अंदर रहा करता था, किसके दरबार से संबंधित था? तो ये था महेंद्रपाल प्रथम के दरबार से। हालांकि महेंद्रपाल प्रथम और जो महिपाल प्रथम दोनों के दरबार से ही ये संबंधित था। नेक्स्ट हम देखेंगे चौहानों की रणथंभौर शाखा का प्रवर्तक कौन था? जो रणथंभौर शाखा थी उसका प्रवर्तक यानी शुरुआत इसने किसने की थी? तो इसकी शुरुआत की थी गोविंदराज ने। जब अजमेर के चौहान शासक पृथ्वीराज तृतीय को क्या कर दिया था, मार दिया था मोहम्मद गोरी ने, तो इसके बाद इसकी क्या की थी स्थापना। नेक्स्ट है जालोर को विजित करके अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर का क्या नाम रख दिया? खैराबाद, जलालाबाद, खिजराबाद या सलेमाबाद। तो इसका क्या रख दिया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर को विजित करने के बाद उसका ज है तो ज पर ही नाम रख दिया जलालाबाद रख दिया। नेक्स्ट देखेंगे गोरी के आक्रमण के समय चालुक्यों को सहायता देने के विरुद्ध पृथ्वीराज तृतीय को क्या देना, परामर्श देने वाला मंत्री कौन था? तो कदमवास था, चंद्रवरदाई था, वल्लभ था या फिर रणमल था। तो ये कौन था? कदमवास था। इसी ने कहा था कि चालुक्यों की सहायता नहीं करनी जब गौरी का आक्रमण हुआ था, तो अगर उस समय सहायता करते तो स्थिति कुछ और ही होती। निम्नलिखित में से कौन खानवा युद्ध में राणा सांगा के पक्ष में लड़े? महमूद लोदी, हसन का मेवाती, मालदेव, मेदिनी राय। तो हम देखते हैं कि इसमें से क्या, इसमें से कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं जो नहीं लड़ा था, यानी महमूद लोदी भी लड़ा था, हसन का मेवाती भी था, मालदेव भी थे और मेदिनी राय, यानी ऑप्शन संख्या क्या होगा? चार सही होगा। नेक्स्ट देखेंगे 113 मालदेव के दो सेनाएं को जो शेरशाह के विरुद्ध गिरी सुमेल के युद्ध में क्या हुए थे? प्रबल। गोरा और बादल, जेता या पूंजा, जेता या कुंपा, रणमल या झाला। तो आप समझ ही गए होंगे इसका कौन सा है उत्तर सही, तो वो है जेता और कुंपा। नेक्स्ट हम देखेंगे राणा प्रताप और अकबर के मध्य संघर्ष से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सत्य है? अकबर ने राणा प्रताप के सौतेले भाई जगमाल को क्या किया, प्रलोभित करके जाजपुर की क्या की थी, जागीर प्रदान कर दी थी, तो ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा, मान सिंह के चले जाने के पश्चात राणा प्रताप ने गोकुंदा को पुनः हस्तगत कर दिया, तो ये भी सही है। तीसरा, राणा प्रताप ने ईडर के नारायण दास को अकबर के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए उकसाया, ये भी सही है।
ऑप्शन संख्या चार है, राणा प्रताप को पकड़ने का अंतिम प्रयास पंद्रह सौ चौरासी पिचासी में चढ़ा गया, जब जगन्नाथ कछवाहा को एक बड़ी सैन्य टुकड़ी के साथ भेजा गया। तो इसमें ये क्या है, चारों ही सही है। नेक्स्ट देखेंगे वह शिल्प सालार जिसने शाहजहां ने क्या किया था, औरंगजेब के विद्रोह का दमन करने के लिए उसको क्या किया था, भेजा था। तो वो कौन था? अनूप सिंह, करण सिंह, जसवंत सिंह, मिर्जा राजा जय सिंह। तो कौन थे? मिर्जा राजा जय सिंह ऐसे थे जिनको क्या किया था, सॉरी अपने ये हम देखेंगे, या मिर्जा राजा नहीं वो दूसरा है। शाहजहां ने औरंगजेब को दोबारा क्वेश्चन देते, शाहजहां ने औरंगजेब के विद्रोह का दमन, तो शाहजहां ने तो जसवंत सिंह को भेजा था, क्योंकि जसवंत सिंह ही उस समय उनके क्या हुआ करते थे, खास हुआ करते। नेक्स्ट जो क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने आमेर के तीन, आमेर का वो कौन सा शासक है जिसने तीन मुगल बादशाहों की क्या की थी, सेवा की थी? तो इसका आंसर होगा मिर्जा राजा जय सिंह, जिसने तीन बादशाहों की क्या की थी, सेवा की थी। नेक्स्ट है मारवाड़ के वे सामंत जिसने राजा का निकट संबंधी होने के कारण तीन पीढ़ियों तक चाकरी व रेख से क्या किया जाता था, रेख देने से मुक्त रखा जाता। ये दोनों एक विशेष प्रकार के कर होते थे तो उनको देने से मुक्त रखा जाता था, इनको कहते थे राजवी कर। नेक्स्ट है बारह कोटड़ी नामक सामंती व्यवस्था का संबंध किस राज्य से? आमेर राज्य से है, मारवाड़ राज्य से है, मेवाड़ राज्य से है या बीकानेर? तो ये है बारह कोटड़ी नामक किससे है? आमेर राज्य से। सामंती व्यवस्था का संबंध है आमेर राज्य से। निम्न आगे है बूढ़ादीप सूर्य मंदिर अवस्थित है। बूढ़ादीप सूर्य मंदिर कहाँ पर है? डिडवाना में, डीग में, डीगोद में, देसुरी में। तो ये इसका ऑप्शन संख्या तीन सही होगा। कहाँ पर है? दीगोद के अंदर। क्वेश्चन संख्या नेक्स्ट है, उस समुच्चय को चुनिए जिससे सभी शहरों में सवाई जयसिंह द्वितीय द्वारा निर्मित क्या है, वेधशाला। उन्होंने जो वेधशाला भारत के अंदर बनाई वो कहाँ कहाँ पर है? तो जयपुर, दिल्ली, उज्जैन और इलाहाबाद, या जयपुर, आगरा, दिल्ली विशेषता, जयपुर, बनारस, इलाहाबाद और मथुरा, या फिर मथुरा, बनारस, उज्जैन और दिल्ली। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन संख्या चार, मथुरा, बनारस, उज्जैन और दिल्ली। नेक्स्ट है कछवाहा राजवंश के संरक्षण में लॉन्ग टेबल का अनुवाद यानी विभाग चारणी के रूप में किया गया, जिसका अनुवादकर्ता कौन था? अनुवादकर्ता रत्नाकर था, विद्याधर था, संसार चंद्र सेन था या मतीराम था? तो इसमें से इसका सही आंसर क्या होगा? अब देखो इसका सही आंसर क्या होगा। तो हम इसकी तरफ बढ़ेंगे, देखते हैं कि इस क्वेश्चन को rpsc ने क्या कर दिया है, डिलीट कर दिया है। नेक्स्ट देखेंगे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान निम्नलिखित में से किस ठिकानेदार ने तांत्या टोपे की क्या की थी, मदद की थी, सहायता की थी? तो ये कौन था? आउवा का ठाकुर खुशहाल सिंह चंपावत था।
या फिर बागौर का शिवदान सिंह था, या सलूम्बर के केसरी सिंह, या आसिद के दुल्ले सिंह। तो इसमें से कौन थे? तो जो सही आंसर इसका है सलूम्बर के केसरी सिंह, जिन्होंने क्या की थी? तांत्या टोपे की सहायता की थी। नेक्स्ट है, नसीराबाद में विद्रोह करने वाली रेजिमेंट कौन सी थी? क्या वो सोलहवीं नेटिव इन्फेंट्री थी, पंद्रहवीं नहीं, चौंतीसवीं थी कि उन्नीसवीं थी? तो ये थी पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री। नसीराबाद में जो विद्रोह करने वाली जो रेजिमेंट थी वो पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री थी, यानी एनआई थी। नेक्स्ट देखेंगे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मेजर बटन और उनके दो पुत्र कहाँ मारे गए? नसीराबाद, एरनपुरा, जोधपुरा या कोटा। तो ये जोधपुरा में हो गए। कहाँ मारे गए? जोधपुर राज्य के अंदर था उसमें ये बात, सॉरी ये कोटा के अंदर, कोटा के अंदर जो मेजर बटन उनके पुत्र मारे गए थे। नेक्स्ट है 125, अर्जुन लाल सेठी के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है देखना। उन्होंने अपना कैरियर चौमू ठाकुर के निजी सचिव के रूप में प्रारंभ किया, सही है। उन्होंने मथुरा में एक जैन विद्यालय में अध्यापक के रूप में भी काम किया, ये भी सही है। उन्होंने जयपुर में वर्धमान विद्यालय और एक छात्रावास खोला। निवाज हत्याकांड में उनकी सहभागिता सिद्ध हो गई थी और उन्होंने बरेली, बरेली जेल के अंदर इनको क्या किया गया था, रखा गया था। इसमें से कौन सा गलत है? तो यही गलत है चौथा, यानी अर्जुन लाल सेठी को निमाज हत्याकांड में उनकी सहभागिता सिद्ध हो गई थी, उन्होंने बरेली जेल में ऐसा नहीं हुआ था, उनकी सहभागिता क्या थी, सिद्ध नहीं हो पाई थी। बिजोलिया जो किसान आंदोलन के दौरान प्रवर्तित विद्या प्रचारणी सभा के क्या थे, प्रवर्तक कौन थे? इस विद्या प्रचारणी सभा रामनारायण चौधरी, विजय सिंह पथिक, माणिक्यलाल वर्मा या जमुनालाल बजाज। तो ऑप्शन संख्या दो होगा, विजय सिंह पथिक ने बनाया था, है ना। विद्या प्रचारणी सभा का निर्माण किसने किया था? विजय सिंह पथिक ने किया था। नेक्स्ट है गोविंद गुरु का प्रमुख शिष्य कौन सा था, है ना। उसका प्रमुख शिष्य बताना कौन सा था? पूंजा धीरजी था, मोतीलाल तेजा, ठाकरी पटेल या तेजा धीरजी। तो इसका था ऑप्शन संख्या एक, पूंजा धीरजी था। नेक्स्ट देखेंगे 1910 में अविगत भारत संघ की एक शाखा के रूप में वीर भारत सभा का गठन किसने किया था? विजय सिंह पथिक ने, रणछोड़दास गठिया ने, केसरी सिंह बारहठ, आनंदराज सुराना। तो ये किसने थी? केसरी सिंह बारहठ ने किया था। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन संख्या एक सौ उनतीस, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में अखिल भारतीय जो देशी राज्य लोक परिषद का सातवां अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये था सॉरी अपने उदयपुर के अंदर, अजमेर नहीं था, उदयपुर के अंदर सातवां अधिवेशन इसका था, उदयपुर के अंदर आयोजित किया गया। नेक्स्ट है ब्यावर में सनातन धर्म विद्यालय के संस्थापक और स्वतंत्रता सेनानी कौन थे? केसरी सिंह बारहठ थे।
रामनारायण चौधरी, हरिभाई किंकर या दामोदर दास राठी। तो इसके कौन थे संस्थापक स्वतंत्रता सेनानी? तो ये थे दामोदर दास राठी थे। नेक्स्ट है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेंटलमैन एग्रीमेंट किन के मध्य हुआ था? मिर्जा इस्माइल और रामकरण जोशी, के एम मुंशी, जयनारायण व्यास, के एम मुंशी और मणिलाल शर्मा, मिर्जा इस्माइल और हीरालाल शास्त्री के बीच में। तो इसमें से किन के बीच में हुआ था उनका नाम बताना। तो ये क्या हुआ था? ये हुआ था मिर्जा इस्माइल और हीरालाल शास्त्री के बीच में हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे, लाटा और कुंता का संबंध है, है ना। लाटा और कुंता का संबंध कैसे है? मारवाड़ के जमींदारों द्वारा किसानों पर लगाए गए एक तरीके से क्या है, कर है। तो इसका जो सही आंसर होगा उपज संख्या तीन, उपज कर, उपज पर कर आंकने की पद्धति से है। नेक्स्ट है, भूमि बंदोबस्त की साध प्रथा का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से? साध प्रथा का मारवाड़, जयपुर, बीकानेर या मेवाड़। तो यहाँ से किसमें है? ये प्रथा ऐसी है मेवाड़ के अंदर। नेक्स्ट हम देखेंगे राजस्थान में किस वर्ष छप्पनिया अकाल पड़ा था? छप्पनिया अकाल कब पड़ा था? सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ निन्यानवे, बहुत लंबा पीरियड हो गया। तो अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ ईस्वी तक के बीच में ये क्या कर रहा था, चला था। अगला है क्वेश्चन संख्या एक सौ पैंतीस, सुमेलित करना। एक तरफ समाचार पत्र है, दूसरी तरफ उनके लेखों। राजपूताना घटक, राजस्थान समाचार, राजस्थान केसरी, अग्निबाण। तो हम देखते हैं राजपूताना गजट, ये था मौलवी मुराद अली का। राजस्थान समाचार, तो समाचार कौन पढ़ेगा? जो समर्थ होगा। राजस्थान केसरी, तो केसरी की उपाधि किससे थी? विजय सिंह पति को। और अग्निबाण नामक समाचार पत्र किसने निकाला था? जय नारायण व्यास ने निकाला था। महामारू मंदिर शैली वास्तुकला के संरक्षक कौन थे? चौहान थे, गोहिल, परमार, प्रतिहार। तो इसमें से कौन थे इसके संरक्षक? तो संरक्षक थे प्रतिहार। निम्नलिखित में से किस मंदिर में अर्धनारीश्वर की मूर्ति प्राप्त हुई है? वो बुच कला में हुई है, कंछुआ में हुई है, आभानेरी में हुई है, किराड़ू के अंदर हुई है। तो कहाँ हुई है? ये हुई है आभानेरी के अंदर। नेक्स्ट है 1948 में किससे मत्स्य संघ का जो राज प्रमुख है वो क्या कर दिया गया, बना दिया गया? महाराजा उदयभान सिंह, महाराजा विश्वेंद्र सिंह, महाराजा तेज सिंह और महाराजा या कह सकते हैं कुंवर मान सिंह। तो इसमें से कौन सही है? तो मत्स्य संघ का राज प्रमुख जो करौली के थे महाराजा उदयभान सिंह, उनको बनाया गया था। नेक्स्ट देखेंगे, राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया के दौरान राज्य की राजधानी के मुद्दे को सुलझाने हेतु किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया? तो ये था बी आर पटेल के नेतृत्व। अगर पी सत्यनारायण राव होता तो वो करते, वो नहीं है तो हमारा सही आंसर होगा बी आर राव या पटेल जो भी। नवंबर 1941 में मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन का उद्घाटन किसने किया था? तो इसका उद्घाटन करने के लिए जवाहरलाल नेहरू जी को। तो इसमें सही कौन सा था? आचार्य कृपलानी, यानी आचार्य जो कृपलानी थे उन्होंने उन्नीस सौ इकतालीस को मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन का क्या किया था? उद्घाटन किया था। प्रतिहार शासक महेंद्रपाल प्रथम और महिपाल का दरबारी कवि कौन था? विलन था, कलन, राजशेखर या हरिभद्र। तो पूछा प्रतिहार शासक महेंद्रपाल प्रथम का, तो इसका कौन था? राजशेखर था। नेक्स्ट हम देखेंगे वह कौन सा शिलालेख है जिससे ज्ञात होता है कि विग्रहराज चतुर्थ ने दिल्ली को अपने अधीन कर लिया? बड़ली शिलालेख है, बिजोलिया शिलालेख है, नान शिलालेख है या थानोला शिलालेख है? तो इसमें से कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा बिजोलिया शिलालेख। नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन संख्या 143, मीणा क्षेत्रीय सभा का गठन कब हुआ? 1923 में, 1933, 1935 या उन्नीस सौ उनतालीस के अंदर। तो इसका गठन कब हुआ था? 1933 में। ऑप्शन संख्या दो सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस नमक की झील पर जयपुर और जोधपुर राज्यों ने क्या किया था? शासनाधिकार था, यानी साथ साथ क्या पिछोला झील, फतेह सागर, पचपदरा झील या सांबर झील। तो सही आंसर होगा सांबर झील। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार बीकानेर चित्रकला से जुड़ा हुआ नहीं था? बाकी तीन तो हैं जुड़े हुए, एक नहीं था, तो वो कौन है? नानक राम इससे जुड़ा हुआ नहीं है। अगला हमारा क्वेश्चन है वो है राग कल्पद्रुम के लेखक कौन है? मुरारी दास है, भा भट्ट, कृष्णानंद व्यास या जनार्दन भट्ट। तो इसके हैं कृष्णानंद व्यास है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से यूरोपीय खगोल शास्त्री सवाई जयसिंह के निमंत्रण पर जयपुर आए? क्लाड बोडियार थे, आंद्रे स्टोबल थे, फादर एंटोनी गेबल्स परगवे थे, फादर पेट्रो द सिल्वा थे। तो कौन थे इसमें से? तो ये सभी थे, है ना, सभी आए थे, ए बी सी डी सभी चारों ही सही है। हल्दी घाटी युद्ध के बाद निम्नलिखित में से किन सेना नायकों के नेतृत्व में अकबर ने महाराणा प्रताप के विरुद्ध सैनिक अभियान भेजे? अब्दुल रहीम खान खाना, शाहबाज खां, कछवाहा जगन्नाथ, अब्दुल्ला खान। तो इसमें से कौन भेजे? इसको सही कोड को क्या करना आपको इसका चुनाव करना। तो इसमें सही कौन सा? ए बी सी तीनों ही सही है, चौथा सही नहीं है। न जो अब्दुल्ला खान वाला है वो ऐसा कोई भी प्रताप के विरुद्ध नहीं भेजा गया, जबकि अब्दुल रहीम खान का ना शाहबाज खान और जगन्नाथ कछवाहा को भेजा गया था। क्वेश्चन संख्या एक सौ उनचास है, अकबर द्वारा मानसिंह को निम्नलिखित में से किस मुगल प्रांतों का सूबेदार यानी राज्यपाल नियुक्त किया गया था? काबुल, गुजरात, बिहार, बंगाल। तो इसमें से किसका किया गया था वो बताना है। तो इसमें से उनको किया गया था, देखो कि पहले काबुल का बनाया गया था, बिल्कुल सही है, लेकिन गुजरात का नहीं था, ये नहीं था, बिहार के थे और बंगाल के थे, यानी ए सी डी तीन सही होगा, ऑप्शन संख्या तीन। नेक्स्ट है अंतिम क्वेश्चन एक सौ पचासवा, उत्तरदायी शासन की स्थापना की मांग स्वीकार करने पर भरतपुर के किस महाराजा को गद्दी छोड़ने के लिए क्या किया गया था? विवश किया गया। भारत सरकार ने किसको विवश किया था? तो वो थे किशन सिंह, ब्रजेंद्र सिंह गंथी और इसमें से कौन थे? किशन सिंह। तो ये थे वो डेढ़ सौ क्वेश्चन। नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम क्या करेंगे, जो अगला जो पेपर है संख्या थर्ड है उसको देखने का प्रयास करेंगे। आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद। ये वीडियो कैसा लगा लाइक कमेंट शेयर करके ज़रूर बताएं।